Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Rebirth of a Genius Creator और Destroyer chapter 201 to 210। Sam अपने बाकी दोस्तों के साथ पार्क के पीछे स्थित अपने आवास की ओर चला गया। यह घर किसी हवेली जितना बड़ा तो नहीं है, लेकिन इसमें सभी के रहने लायक पर्याप्त कमरे हैं। आवास पर पहुंचने के बाद सैम अपने कमरे में दाखिल हुआ और तुरंत क्रॉस लेग करके बैठ गया। उसने अपनी आंखें बंद कर लीं और स्वयं पर निरीक्षण किया। उसने उसके गाल पर घाव देखा। सैम को महसूस हुआ कि उसके शरीर में कोई विदेशी पदार्थ प्रवेश कर रहा है और इससे वह थोड़ा असहज हो रहा है। वह उस समय जनरल स्पार्क पर बहुत अधिक ध्यान केंद्रित कर रहा था और उसने समय रहते आसपास के माहौल पर ध्यान नहीं दिया, अन्यथा उसे बिल्कुल भी चोट नहीं लगती और अब उसे अपने सिस्टम में प्रवेश करने वाली हर चीज का ध्यान रखना होगा। घाव की जांच करने के बाद सैम ने देखा कि वह विदेशी पदार्थ जिसके जहर होने की बहुत अधिक संभावना है, अभी भी उसके रक्त प्रवाह में प्रवेश नहीं कर पाया है, यहां तक कि वह उसकी मांसपेशियों के ऊतकों में भी प्रवेश नहीं कर पाया है। कोशिका घनत्व के कारण यह अभी भी त्वचा की बाहरी परतों में प्रभावित था, लेकिन सैम ने देखा कि आसपास की त्वचा कोशिकाएं धीरे धीरे दूषित हो रही हैं। सैम के पास इस पदार्थ के लिए कोई मारक नहीं था, इसलिए वह इसे केवल शारीरिक रूप से ही हटा सकता है। जैसा कि उन्होंने कहा, इस सैम ने काले उल्कापिंड रेत से बना एक छोटा सा ब्लेड निकाला। यह ब्लेड उन उपकरणों में से एक है जिसका उपयोग वह विशेष कपड़े बनाने के लिए करता था। उसने अपनी आंखें बंद कर लीं और धीरे से अपने चेहरे पर मांस का टुकड़ा काट दिया जो पहले से ही क्षतविक्षत था। मांस के टुकड़े को जलाने के बाद उन्होंने घाव को ठीक करना शुरू कर दिया और जनरल की आध्यात्मिक ऊर्जा तरंग से उन्हें लगी छोटी आंतरिक चोट भी ठीक हो गई। वह इस जनरल के प्रति रोष से भर गया। सबसे पहले वह दक्षिणी सितारा शहर छोड़ने से पहले इसे जनरल पर ले जाना चाहता था, लेकिन अब उन्होंने फैसला किया है कि वह कुछ दिन और इंतजार करेंगे। जैसे ही उसकी ताकत जनरल के स्तर पर पहुंचेगी, वह इस स्थान पर वापस आ जाएगा और उसे कच्ची ताकत से अभिभूत कर देगा। इसमें थोड़ी देर हो सकती है, लेकिन वह इंतजार कर सकता है। आखिरकार जनरल भी उसका कुछ नहीं कर पाएगा और अगर नौबत आई तो वह गठन कीड़ों ऊर्जा कोशिकाओं से समझौता कर उसे मार भी सकता है। इस मामले में कोई जल्दी नहीं थी, वह जनरल को भारी ताकत के नीचे दबा हुआ देखना चाहता है। लेकिन एक चीज थी जो उसे जल्दी करनी थी और वह है सफलता। जब ट्रेवर ने अपना मुक्का मारना बंद कर दिया तो सैम को लगा कि उसकी मौजूदा ताकत उसके लिए जीतना मुश्किल कर सकती है, इसलिए वह कोई जोखिम नहीं लेना चाहता था। सैम विशाल पिछवाड़े में गया। ड्रैगन हॉक जनजाति के साथ उसके घर को अलग करने वाली एक दीवार थी और उसके पिछवाड़े को छुपाने के लिए कई प्रकार की संरचनाएं बनाई गई हैं।
सैम ने मिया, स्काई और यानवू को बाहर कर दिया। फ़िलहाल मिया, स्काई और यानवू जितनी बड़ी है, जो सामान्य इंसान से छह गुना बड़ी है। बाहर आते ही हाइड्रा ने सैम की ओर झपट्टा मारा और सैम ने जितनी संभव हो सके उतनी गर्दनें फंसाकर जानवर को गले लगा लिया। उसके बाद वह एक कदम पीछे हट गया और कुछ जल तत्व आध्यात्मिक पत्थरों को निकालकर ज़मीन पर रख दिया। जल्द ही उसने हाथ से संकेत करना शुरू कर दिया और जादू शुरू कर दिया। कुछ ही क्षणों में उसके शरीर से एक रूनिक आकृति निकलकर मिया की ओर चली गई और उसके शरीर से एक रूनिक आकृति निकलकर उसकी ओर चली गई। जैसे ही रूनिक आकृतियों का विलय हुआ, जंक्शन के रूप में सैम और तीन जानवर उसके साथ जुड़ गए और ऊर्जा विनिमय शुरू हो गया। इस बार मुख्य ऊर्जा स्रोत मिया है क्योंकि वह नया अनुबंध है। वह अपने आसपास के पत्थर में जल तत्व की ऊर्जा को अवशोषित करती रही और इसे सैम तक पहुंचाना शुरू कर दिया, जबकि उसने कुछ ही मिनटों में सफलता हासिल करने की भी कोशिश की। तीन जानवर और युवक क्रमशः स्तर चार और महान क्षेत्र में घुस गए। सैम ने अपनी आँखें बंद कर लीं और अपने आध्यात्मिक केंद्र की जाँच करने लगा। इस पारदर्शी कोर में सैम ने सुनहरी रोशनी, सुनहरी लौ, छोटे बवंडर के अलावा दो नए जोड़ देखे। नई चीजों में एक पानी की बूंद है और दूसरी अलग अलग बैंगनी रंगों से भरी तरल की एक छोटी चिपचिपी गेंद है। यह है हाइड्रा का जल तत्व और विष तत्व। सैम ने पहले ही जाँच कर ली है कि मियाँ के नौ सिरों के जहर का परीक्षण करके एक प्रकार का हाइड्रा कौन से अलग अलग जहर पैदा कर सकता है। पहला संक्षारक जहर है जो हर चीज़ को नष्ट कर देता है। दूसरा अर्ध संवेदनाहारी जहर है जो व्यक्ति को स्तब्ध और बेहद कम चेतना का एहसास कराता है और उसकी इंद्रियों को धुंधला कर देता है। तीसरा है माया का जहर। इससे व्यक्ति गूँगा और भ्रमित हो जाता है। यह एक नशीली दवा की तरह है जो उन्हें नशा देती है। चौथा रक्त विष है जो उनके रक्त प्रवाह को विषैला बना देता है और धीरे धीरे सभी आंतरिक अंगों को सुन्न कर देता है और अंत में उन्हें मार देता है। इसमें केवल एक ही समस्या है क्योंकि यह धीरे धीरे काम करता है और इसका कोई तत्काल प्रभाव नहीं होता है और लंबे समय तक सेवन से इसकी घातकता बढ़ जाती है। पांचवां जहर है जो इंसान को तुरंत सुला देता है। उन्हें नहीं पता होगा कि क्या हो रहा है और वे थोड़े समय के लिए गिनती के लिए नीचे रहेंगे। छठा जहर है जो आध्यात्मिक ऊर्जा को प्रभावित करता है। यह जहर सीधे तौर पर निगलने पर किसी व्यक्ति पर उतना असरदार नहीं होता है। लेकिन एक बार जब वह व्यक्ति अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा का उपयोग करना शुरू कर देता है तो जहर असर करेगा और उन्हें कमज़ोर और थका देगा, साथ ही उनकी रिकवरी दर भी कमज़ोर हो जाएगी। सातवां जहर है लकवे का जहर। जो व्यक्ति संक्रमित था वह पूरी तरह से सचेत हो जाएगा, लेकिन एकमात्र समस्या यह है कि वह हिलने डुलने या अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा का उपयोग करने में बिल्कुल भी सक्षम नहीं होगा, जिससे वे असुरक्षित हो जाएँगे। आठवें सिर में जहर नहीं है, बल्कि यह सेवन के लिए उपयुक्त सिर है। हाइड्रा दुनिया का सबसे जहरीला जानवर है और यह इसे सभी प्रकार के जहरों के प्रति सबसे अधिक प्रतिरोधी जानवर बनाता है।
इसके अलावा यह आठवां सिर जानवर को किसी भी प्रकार के जहर को बाहरी रूप से उपभोग करने और शरीर के अंदर खुद को पोषित करने के लिए संग्रहित करने की अनुमति देगा और इसे अपने हथियार के रूप में भी इस्तेमाल कर सकता है। अंतिम सिर सबसे अधिक परेशानी वाले जहरों में से एक है। प्लेग का जहर। यह जहर न केवल शरीर के लिए हानिकारक है, जिससे वे धीरे धीरे कमजोर हो जाते हैं और उनकी जीवन शक्ति और ऊर्जा खत्म हो जाती है। अगर कोई व्यक्ति के शारीरिक तरल पदार्थ के संपर्क में आता है तो इस बात की भी अधिक संभावना है कि वे भी संक्रमित हो जाएंगे। सैम ने जानवरों के साथ टॉवर में प्रवेश किया और अपनी नई क्षमताओं को समझने के लिए कुछ अभ्यास शुरू किया। हालांकि जहर की क्षमताएं जो अत्यधिक उपयोगी हैं, उनमें एक समस्या है। संक्षारक जहर को छोड़कर जो सभी हाइड्रा में निहित है और आठवें सिर की सभी प्रकार के जहर को उपभोग करने की क्षमता को छोड़कर शेष की कुछ सीमाएं हैं। उनके द्वारा प्रकट किए जा सकने वाले जहर की मात्रा असीमित नहीं है और इस पर कुछ प्रतिबंध हैं। और यह समझने में भी कुछ समय लगेगा कि मौजूदा स्टॉक खाली हो गया है या नहीं। लेकिन नकारात्मक प्रभाव उतना बुरा नहीं है क्योंकि जादू की मात्रा और जादू करने की गति जानवर के स्तर के सापेक्ष होती है, इसलिए जैसे जैसे मियाँ अपनी ताकत बढ़ाती है तो जहर भी अधिक प्रचुर मात्रा में होता है। अब सैम के पास भी वह सुविधा और क्षमता है, लेकिन वह जहर के इस्तेमाल को सीधे दुनिया के सामने नहीं लाना चाहता। यह तत्व कई उपयोगकर्ताओं के लिए हानिकारक है और यदि यह गुप्त होता तो बेहतर काम करता। अपने टॉवर में घंटों अभ्यास करने के बाद सैम काफी संतुष्ट था। जल तत्व अपने आप में बहुमुखी है, लेकिन वह इसे मानदंडों से अधिक तरीकों से उपयोग कर सकता है। प्रशिक्षण खत्म हुआ और बचे हुए समय में उन्होंने सुबह तक अपना शोध कार्य शुरू कर दिया। अगले दिन फिर मैदान में मंच समेत पूरे मैदान की मरम्मत की गई। मंच पर दसों उम्मीदवार एक दूसरे से सटे खड़े हैं। ड्यूक ने अपने स्थान से ही उन्हें संबोधित किया। आज आप रैंकिंग के लिए लड़ेंगे। आप में से हर कोई शेष सभी नौ उम्मीदवारों के साथ लड़ेगा और जो सबसे अधिक जीतेगा उसे प्रथम स्थान दिया जाएगा। जो सबसे अधिक हारेगा वह अंतिम स्थान पर होगा। उस चरण के अलावा लड़ने की कोई सीमा नहीं है। लड़ाई में जो व्यक्ति मंच से बाहर होगा उसे हटा दिया जाएगा। यदि कोई व्यक्ति आत्मसमर्पण कर दे, होश खो दे या मर जाए तो लड़ाई रुक जाएगी। लड़ाई के बाद आप ब्रेक ले सकते हैं और उस दौरान अन्य उम्मीदवारों को आपको चुनौती देने की मनाही है। सैम, चूंकि आप सबसे अधिक अंक वाले व्यक्ति हैं, इसलिए आपको पहले जाना होगा और आप अपना प्रतिद्वंद्वी चुनेंगे। वह अपना भाषण समाप्त कर बैठ गए। सैम को छोड़कर बाकी नौ मंच से उतर गए। सैम ने उनमें से नौ को स्कैन किया और अंततः उसकी नजर उस भड़काने वाले पर पड़ी जिसने कल उसके साथ ऐसा व्यवहार किया था। उन्होंने उसे इशारा किया और मंच पर आने का इशारा किया। एक रेफरी जो लड़ाई के रिकॉर्ड की घोषणा करने का प्रभारी होता है। पहली लड़ाई सैम बनाम टॉरस वैन। टॉरस एकमात्र ऐसा व्यक्ति है जिसने कल एकेन नाम के लड़के की जगह शीर्ष दस में प्रवेश किया। बाकी उम्मीदवार बिल्कुल नहीं बदले। वह भी एक कुलीन बच्चा है और जिस लड़के को उसने खत्म किया वह भी एक कुलीन परिवार से है।
सैम ने टॉरस की ओर देखा जो मंच पर आया और उसने दो छोटी तलवारें निकाल लीं। झगड़ा करना। जैसे ही रेफरी ने ये शब्द कहे, सैम ने अपनी चाल चली। उसने अपनी शारीरिक शक्ति के साथ साथ अपने दोनों प्रेत कदमों का उपयोग धुंधले रूप में किया। टॉरस के रुख में आने से पहले ही सैम ने पहले ही उस लड़के के चेहरे पर एक मुक्का मारा और उसे मंच पर पटक दिया। बूम! मंच थोड़ा टूट गया। वृषभ को ऐसा लगा मानो उसका मस्तिष्क उसके शरीर से बाहर आ गया है। दर्शक दंग रह गए। सैम धीरे से नीचे बैठ गया और फुसफुसाया, यदि आप जानते हैं कि आपके लिए क्या अच्छा है तो आप वही कहेंगे जो मैं सुनना चाहता हूँ। अन्यथा। वह थोड़ा रुका और जारी रखा, मेरा काम खत्म होने के बाद भी तुम पक्षी की तरह गाओगे। सैम ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसे मरोड़कर तोड़ दिया। आहा हा हा है है। वृषभ दुख से चिल्लाया। I S U. जैसे ही वह आत्मसमर्पण करने वाला था, हवा का एक छोटा सा झोंका आया और उसकी जीभ कट गई और उसके शब्द रुक गए। दर्द से कराहते हुए उसने सैम की ओर देखा। उसकी आंखें भय से फैल गईं। सैम ने ठंडे स्वर में मुस्कुराते हुए कहा, मैं जो सुनना चाहता हूं उसे कहने से पहले आप कहीं नहीं जाएंगे। सैम ने दर्शकों को दिखाना शुरू किया कि तात्कालिक यातना क्या हो सकती है। उसने अपने अंगों को अजीब तरीकों से मोड़ना शुरू कर दिया और अपने दोनों हाथों और पैरों को मोड़ने के बाद हड्डियों को सेट किया और उन्हें उसी स्थिति में ठीक करना शुरू कर दिया। वृषभ के हाथ पीछे की ओर मुड़े हुए और उलझे हुए हैं। हड्डियों की अजीब सेटिंग से उसे थोड़ी सी भी हरकत से चोट लग रही है। पैर अजीब तरीके से मुड़े हुए हैं और वह अपने पेट के बल लेट गया और समझ से परे शब्दों में कराहने लगा। सैम आगे बढ़ा और टॉरस के हाथों पर थप्पड़ मारा जिससे उसे अत्यधिक दर्द महसूस हुआ। वृषभ ने याचना भरी निगाहों से उसकी ओर देखा, वह इसे और बर्दाश्त नहीं कर सकता। आखिरकार सैम ने अपना मुंह ठीक किया और उसे बोलने दिया। उन्होंने तुरंत बोलना शुरू कर दिया। मैं मैं ऐसा नहीं करना चाहता था, यह मेरे पिता की योजना थी। उन्होंने कहा कि चूंकि तुम्हें जनरल स्पार्क से शिकायत है और जनरल ऐसी स्थिति में है कि वह खुद उससे निपट नहीं सकता, इसलिए वह मुझसे तुम्हें मारने के लिए कहा ताकि हम जनरल का पक्ष ले सकें। इसीलिए मैंने आप पर कदम उठाया। मैं जोखिम नहीं उठाना चाहता था, इसलिए मैंने पहले यह सुनिश्चित किया कि मुझे शीर्ष दस में जगह मिल जाए और फिर जब आप घायल हो गए तो मैंने आप पर कदम उठाया। मुझे खेद है, मुझे सचमुच खेद है। उसने एक ही सांस में सब कुछ उगल दिया। वह अब इस दर्द को सहना भी नहीं चाहता था। सैम ने उसे उदासीनता से देखा और कुछ नहीं कहा। दर्शक उसे देखते रहे क्योंकि वह कुछ क्षणों के लिए चुप रहा, लेकिन वे उसकी ठंडी जानलेवा भावना को महसूस कर सकते हैं। उसने अचानक अपना पैर पीछे की ओर बढ़ाया और पूरी ताकत से लात मारकर उसका सिर वहीं कुचल दिया। दर्द की कराह और धीमी गति एक पल में बंद हो गई। सैम ने रेफरी द्वारा मैच समाप्ति के संकेत का इंतजार भी नहीं किया और शव को लात मारकर मंच से बाहर कर दिया। वह अपनी प्रारंभिक स्थिति में वापस चला गया और अगले व्यक्ति का चयन करने के लिए शेष उम्मीदवारों को देखा। उसकी अभिव्यक्ति वापस सामान्य हो गई और किसी व्यक्ति की हत्या का कोई निशान भी नहीं दिखा। चूंकि एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई है और एक पद खुल गया है, अंतिम व्यक्ति जिसे कल हटा दिया गया था वह दसवां स्थान लेगा, रेफरी ने समझाया।
जैसा कि उन्होंने कहा कि एकेन जॉय जिन्हें कल हटा दिया गया था, शेष उम्मीदवारों के पास आए और खड़े हो गए। सैम, क्या आप अगली चुनौती जारी रखना चाहते हैं? सैम ने सिर हिलाया और एकेन जॉय की ओर इशारा किया, लेकिन उसने अपना सिर हिलाया और कहा, मैं किसी को चुनौती नहीं देना चाहता, मेरी नौ हार को गिना जाए। मैं दसवीं रैंक से संतुष्ट हूँ। रेफरी ने स्वीकृति में सिर हिलाया, फिर सैम ने चुनौती देने के लिए दूसरे व्यक्ति की ओर इशारा किया। लड़ाई बहुत ही संक्षिप्त समय में खत्म हो गई। सैम बिल्कुल भी पीछे नहीं हटे और अभ्यर्थियों ने एक एक कर पल भर में आत्मसमर्पण कर दिया। इन सबके बीच उन्होंने केवल एक ही काम किया। एक कदम उठाएँ और एक मुक्का या किक मारें, जिससे उन्हें अपने जीवन के लिए खतरा महसूस हो और उन्हें गंभीर रूप से नुकसान पहुँचाने से ठीक पहले रुक जाएँ। फिलिप और जैक ने बिना किसी लड़ाई की परवाह किए तुरंत हार मान ली। जो उम्मीदवार उनसे हार गए वे घटनाक्रम से निराश हो गए। लेकिन वे सैम की स्पीड नहीं पकड़ सके। अंततः चुनौती देने के लिए केवल दो लोग बचे थे, ट्रेवर और निकोलस। सैम, कैसा रहेगा यदि आप हमें पहले लड़ने का मौका दें, फिर हम आखिरी लड़ाई कर सकते हैं और हमें अब पीछे नहीं हटना होगा, निकोलस ने अचानक पूछा जिससे सैम ने अगला व्यक्ति चुनना बंद कर दिया। सैम ने थोड़ा सोचा और सिर हिलाया। मंच से उतरने के बाद बाकी उम्मीदवार एक एक करके मंच पर उतरे और इस बार लड़ाई थोड़ी लंबी है और घमासान तेज है। सैम ने बेफिक्र होकर लड़ाइयों को देखा। सभी उम्मीदवारों में से जैक और फिलिप छह छह जीत के साथ केवल ट्रेवर और निकोलस से हार गए। जब उनकी लड़ाई का समय आया तो फिलिप ने तौलिया फेंक दिया। शेष उम्मीदवार उनमें से एक जोश कार्टन है जो ड्यूक के दूसरे बेटे हैं, जिनका जन्म उसी वर्ष निकोलस के रूप में हुआ था, लेकिन उनकी मां अलग थीं। वह दस में से सबसे कम पराक्रम वाले लोगों में से एक है और वह नौवें स्थान पर है। इसके बाद दो महिलाएँ हैं, सिल्विया आठवें स्थान पर, अमांडर सातवें स्थान पर, जिनेन छठे स्थान पर, फिलिप पांचवें स्थान पर, जैक चौथे स्थान पर। अब केवल तीन रैंक बचे हैं और तीन लोगों, निकोलस, ट्रेवर और सैम को आपस में लड़ना है। पहले आप लोग, निकोलस ने ये शब्द कहे और सैम और ट्रेवर को आपस में लड़ने देते हुए मंच से नीचे उतर गया। ट्रेवर जनरल मरकरी का बेटा है। सैम ने सोचा कि वह एक सामान्य व्यक्ति था और उसे पता चला कि वास्तव में ऐसा ही था। सैन्य उपाधि उन्हें कुलीनों के समकक्ष दर्जा देती है, लेकिन ऐसा नहीं है। उन्हें यह व्यवस्था अजीब लगी। जो रईस अपने अधिकार का उपयोग केवल अपनी भलाई के लिए करते हैं, उन्हें इतना ऊंचा दर्जा दिया जाता है, लेकिन जो आदमी पूरे शहर के गार्ड को नियंत्रित कर रहा है और अपने काम से काम कर रहा है, उसे आम आदमी कहा जाता है। सैम ने अपना सिर हिलाया और मंच पर चढ़ गया। ट्रेवर भी आ गया। सैम ने ट्रेवर की युद्ध शैली देखी है, वह अधिकतर निष्क्रिय रहता है और अपने प्रतिद्वंद्वी को पहली चाल चलने देता है। कुछ समय तक बचाव करने और दूसरे व्यक्ति की आक्रमण शैली को समझने के बाद ट्रेवर ने उन्हें एक प्रक्षेप्य हमले से मार गिराया, जिसे सैम देख नहीं पाया। वैसे भी वह जल्द ही पता लगा सकता है। सैम ने ज्यादा इंतजार नहीं किया और तुरंत हमला बोल दिया। प्रारंभिक चरण के महान क्षेत्र के कृषकों के साथ उनकी गति अजेय है।
ऐसे में उन्हें बाकी उम्मीदवारों पर बढ़त हासिल है। सैम ट्रेवर के बाईं ओर दिखाई दिया और एक साइड किक फेंकी। ट्रेवर की प्रतिक्रिया अधिकांश लोगों की तुलना में बेहतर थी, लेकिन यह पर्याप्त तेज नहीं थी। सैम की लात ट्रेवर के पेट पर लगी और वह उड़कर वापस चला गया। किसी को आश्चर्य नहीं हुआ। ट्रेवर ने अपनी पकड़ बनाए रखी और सतर्कता से चारों ओर देखा। वह सैम के अगले कदम का इंतजार कर रहा था और वह इंतजार ज्यादा देर तक नहीं टिक सका। सैम का अगला कदम पसलियों पर मुक्का मारना था। इस बार ट्रेवर ने अपनी आंखें बंद कर लीं और केवल अपनी आध्यात्मिक समझ का उपयोग किया। उसने अपनी आंखों को भ्रमित नहीं होने दिया और बजना। अखाड़े में हथौड़े के धातु की प्लेट से टकराने जैसी आवाज गूंजी। सैम एक कदम पीछे हट गया, ट्रेवर नहीं हिला। जिस बिंदु पर सैम का प्रहार गिरा, वहां एक छोटी धातु संरचना बनी हुई थी। सैम अचानक मुस्कुराया और आगे बढ़ गया। उसकी गति बढ़ गई। वह हवा की तरह चला गया। उसके प्रेतवाधित कदम और शारीरिक शक्ति पूरी तरह से उजागर हो गई। ट्रेवर हिट के प्रति अडिग स्तंभ की तरह अपनी जगह पर खड़ा था, लेकिन वह परेशान था। जैसे ही उसे लगा कि उसने सैम की गति को भांप लिया है और एक हिट का बचाव करने में कामयाब हो गया है, उसे एक वेकअप कॉल आ रही है। सैम बार बार अपनी गति बढ़ाने में कामयाब रहा। दो मिनट की लगातार झड़पों के बाद सैम ने अपनी गति बढ़ा दी और उसका पैर सुनहरी लौ में ढक गया। इस बार उनका निशाना लीवर था। ट्रेवर को एहसास हुआ कि वह सैम के साथ नहीं रह सकता। उसके चेहरे पर निराशा की झलक दिख रही थी। सैम ने अपने प्रतिद्वंद्वी को ध्यान से देखा और वह जानता था कि यह हिट सफल नहीं होगी। बजना। और वास्तव में किक कनेक्ट नहीं हुई। सैम ने एक कदम पीछे हटकर देखा कि उसके सामने क्या था। ट्रेवर एक अर्धपारदर्शी गुंबद के अंदर खड़ा है। इसमें धात्विक लेकिन तरल जैसी चमक होती है। वास्तव में यह चिपचिपे तरल पदार्थ से बने गुंबद जैसा दिखता था। सैम एक बार फिर आगे बढ़ा और एक मुक्का मारा। संपर्क के बिंदु पर तरल ठोस धातु में बदल गया। उसी समय उस स्थान के पास का तरल एक धातु की कील में बदल गया और उसके चेहरे की ओर आ गया। सैम को अचानक अपने पिछले जीवन में देखी गई एक प्राचीन एनीमे याद आ गई। उस एनीमे में गारा नाम के एक पात्र ने हमला करने के लिए इसी दृष्टिकोण का इस्तेमाल किया था, बल्कि इस धात्विक तरल के बजाय रेत का उपयोग किया गया था। वह स्पाइक से बच गया और पीछे हट गया। आप मेरे साथियों में दूसरे व्यक्ति हैं जिन्होंने मुझे इस तकनीक का उपयोग कराया, ट्रेवर ने ये शब्द तब कहे जब उसने उस गुंबद से सैम को देखा। सैम मुस्कुराया लेकिन कोई जवाब नहीं दिया। वह जानता था कि उसके लिए इस आदमी पर हमला करना मुश्किल था क्योंकि इस बेहद बहुमुखी और तरल ढाल वाले फिर भी हमलावर हथियार को भेदना मुश्किल था। सैम ने कुछ दूरी बनाए रखी और फ्लेम थ्रोअर की तरह गुंबद पर सुनहरी लपटें फेंकना शुरू कर दिया, लेकिन उन्हें लगा कि हमला व्यर्थ है। हालांकि धातु का विस्तार हो रहा है और गुंबद पर एक कमजोर स्थान बन गया है। विस्तारित धातु ट्रेवर को हमला करने का बेहतर मौका दे रही है और वह सैम पर गर्म तरल धातु से बने प्रक्षेप्य को फेंकता रहा। सैम को उसी समय बचना होगा जब वह हमला कर रहा था। इस अंतराल में धातु अपनी गर्मी खो रही है जिसे उसने बड़ी मेहनत से बढ़ाया है और इसे उच्च तापमान तक नहीं पहुंचने दे रही है, जिससे इसे नियंत्रित करना मुश्किल हो सकता है।
सैम की मौलिक नियंत्रण क्षमता के बावजूद वह अभी भी गुंबद के एक बिंदु पर ध्यान केंद्रित करने में असमर्थ था क्योंकि वह केवल उसी बिंदु पर गोली चला सकता था जिसका वह सामना कर रहा था और उसकी निरंतर गति के कारण एक ही स्थान पर ध्यान केंद्रित करना कठिन हो रहा था। कुछ मिनटों के निरर्थक प्रयास के बाद सैम ने इससे निपटने के लिए दो तरीकों का पता लगाया। पहले तरीके के लिए केवल उसके दो तत्वों आग और हवा की आवश्यकता होती है। हालाँकि दूसरे के लिए केवल नए तत्व पानी की आवश्यकता होती है। चूँकि उसे एक मौका मिला तो उसने दूसरे के साथ जाने का फैसला किया। अभी ट्रेवर ऐसी स्थिति में है जो मंच के केंद्र के करीब है। सैम ट्रेवर से एक निश्चित दूरी पर खड़ा हुआ और अपना हाथ उठाया। उन्होंने जल आध्यात्मिक ऊर्जा का उपयोग करना शुरू कर दिया। जैसे ही पानी उसके हाथ के सिरे से टकराया, एक पारदर्शी क्रिस्टल साफ पानी की डिस्क बन गई। डिस्क धीरे धीरे एक बिंदु की ओर बढ़ी जो गुंबद से कुछ फीट ऊपर है। डिस्क को जोड़ने वाले पानी का एक निशान था और सैम के हाथ ने उसे नियंत्रित किया और डिस्क को वहां स्थापित करने के बाद सूरज की रोशनी से एक प्रकाश किरण गुंबद के शिखर पर गिरी। अर्धपारदर्शी तरल धातु अत्यधिक संकेंद्रित प्रकाश किरण को पूरी तरह से बेअसर करने में सक्षम नहीं थी और ट्रेवर को आधे से अधिक हमले से गर्मी लेनी पड़ी। उसे लगा कि उसकी पूरी त्वचा जलने लगी है और उसका कवच बिखरने लगा है। उसने हमले का सामना किया और उसने अपने दांत पीस लिए। लेकिन जैसे ही वह गुंबद के शिखर को मजबूत करने पर ध्यान केंद्रित करने की कोशिश कर रहा था, सैम ने एक और हाथ उठाया और दोनों तरफ से हमला करने के लिए एक और जलती हुई मशाल शुरू कर दी। ट्रेवर को पहली बार कोसने का मन हुआ। वह दो हमलों का सामना करने में सक्षम नहीं था और देखते ही देखते गुंबद पूरी तरह ढह गया। लेकिन सैम ने इसी क्षण आक्रमण रोक दिया। ट्रेवर पहले से ही दयनीय स्थिति में था। उसकी त्वचा जल गई, उसके कपड़े राख में बदल गए और यहां तक कि उसके बाल भी जल गए। उसने आश्चर्य से सैम की ओर देखा। वह धीरे से खड़ा हुआ और बोला, मेरी हार हुई। ट्रेवर ने मंच से नीचे कदम रखा और कहने से पहले रेफरी की ओर देखा, मैं अगला मैच भी हार गया। उसका मतलब उसके और निकोलस के बीच की लड़ाई से था। वह अभी लड़ाई की स्थिति में नहीं है और उसे ठीक होने के लिए काफी समय चाहिए। निकोलस ने मंच संभाला और सैम से कहा, क्या आपको अपनी ताकत वापस पाने के लिए समय चाहिए? नहीं। अच्छा, निकोलस मुस्कुराए और अपना भाला निकाल लिया। उन्होंने स्तर तीन के महान योद्धा की अपनी आभा को पूरी तरह से मुक्त कर दिया। उसे इसे धीमी गति से शुरू करने के बारे में जरा भी विचार नहीं आया। वह पहले ही सैम के साथ वह गेम खेल चुका है और अब उसे बस एक पूरी लड़ाई की जरूरत है। सैम ने रीपर भी निकाला और अपनी आभा जारी की। कोई भी बता सकता है कि वह लेवल एक महान क्षेत्र का कृषक है, लेकिन उसकी ताकत निश्चित रूप से उससे परे है। सैम ने निकोलस की ओर देखा और मुस्कुराहट के साथ अपनी पहली चाल चली। तलवार और भाला आपस में टकराए और दोनों चमकते हुए चले। सैम वास्तव में आश्चर्यचकित है कि निकोलस उसकी गति पकड़ सकता है। सभी युद्ध विधियों और तकनीकों में से गति का मुकाबला करना कठिन है।
यदि गति और नियंत्रण एक साथ हो तो इसका मुकाबला करना और भी कठिन होगा। सैम ने बिना समय बर्बाद किए लड़ाई को अधिक कुशलता से खत्म करने के लिए पिछले सभी लोगों पर हमला करने के लिए गति का इस्तेमाल किया। लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा। इस बार सैम ने शुरू से ही किसी मौलिक तकनीक का उपयोग नहीं किया। वह यह अनुमान लगाना चाहता है कि वह शुद्ध योद्धा मोड के साथ निकोलस को कितना संभाल सकता है। उनकी लड़ाई और भी तीव्र हो गई। निकोलस के चेहरे पर एक बड़ी मुस्कुराहट थी जो लड़ाई बढ़ने के साथ साथ चौड़ी होती गई। शेष उम्मीदवार उनकी हरकतों का पता नहीं लगा सके, उन्हें केवल एक खून लाल और दूसरा चांदी के रंग की ठंडी चमक और बहुत सारी धुंधली छवियाँ दिखाई दे रही थीं। उनकी लड़ाई उनके स्तर की नहीं लग रही थी। जो लोग लड़ रहे हैं, वे एक अलग लीग में लग रहे थे। पूरे दृश्य पर केवल ट्रेवर के पास ही कुछ स्पष्टता है। यहाँ तक कि जज भी मंत्रमुग्ध हुए बिना नहीं रह सके। दो युवाओं की लड़ाई ने उन्हें उत्साहित कर दिया। दो मिनट तक तलवार और भाले के लगातार टकराने से अंततः दोनों को मार पड़ी। सैम और निकोलस दोनों एक कदम पीछे हट गए। निकोलस को कुछ क्षति हुई क्योंकि तलवार से कंधे पर एक छोटा सा घाव हो गया। दूसरी ओर सैम सुरक्षित था, इसका कारण कुछ और नहीं बल्कि पंख वाला कोट था। भाला कोट को भेदने में विफल रहा और उसने जो कुछ भी किया, वह क्रूर बल था। तेज छुरा उसे नुकसान पहुँचाने में सक्षम नहीं था। मुझे कुछ समय से इतना मजा नहीं मिला, निकोलस ने कहा जैसे ही उसने भाला एक बार घुमाया और फिर से अपनी चाल चली। सैम के चिल्लाते ही वह उस पर झपटा। बेहतर होगा कि तुम्हारे पास जो कुछ भी है, तुम मुझसे लड़ो, नहीं तो तुम्हें पछताना पड़ेगा। सैम ने जवाब में कुछ नहीं कहा, लेकिन उसे भी मजा आ रहा था। जब से वह आया तब से उसे किसी लड़ाई में ज्यादा दबाव महसूस नहीं हुआ। प्रत्येक लड़ाई उसने या तो अत्यधिक शक्ति या बुद्धि से जीती। इस प्रकार का आमने सामने का टकराव उनके लिए दुर्लभ है। उसने भी एक कदम आगे बढ़ाया और तलवार घुमाई, लेकिन इस बार उसने पवन तत्व ऊर्जा का उपयोग करना शुरू कर दिया। यह सही है, भले ही सैम हमेशा उच्च स्तर के किसी व्यक्ति से लड़ने में सक्षम है, निकोलस भी ऐसा करने में सक्षम है। इसलिए निकोलस जैसे व्यक्ति से लड़ते हुए सैम को शरीर की ताकत सहित केवल योद्धा मोड के साथ कठिन समय का सामना करना पड़ रहा है। यह स्तर के अंतर के कारण है, यदि वह निकोलस के समान स्तर पर होता तो उसे पूरा यकीन था कि वह जीत सकता है। लेकिन अब जब यह मुश्किल है तो वह मौलिक ऊर्जाओं का उपयोग करने जा रहा है। वैसे भी वे उसकी क्षमताएँ भी हैं और उनका उपयोग करने में कुछ भी गलत नहीं है। जैसे ही वे भिड़े, वायु तत्व की वृद्धि के कारण सैम की तलवार की आभा तेज हो गई। हर चाल अधिक घातक होती जा रही है, क्योंकि न केवल तलवार का झूला खुद खतरनाक है, बल्कि अब हर झूले की पूंछ की हवा भी इतनी तेज है कि निकोलस को खतरा महसूस हो रहा है। लेकिन घबराने के बजाय वह और अधिक उत्साहित हो गया, मानो वह किसी मनोरंजन पार्क का बच्चा हो। लड़ाई और अधिक भीषण हो गई। निकोलस धीरे धीरे नुकसान की भरपाई कर रहा है। हालाँकि सैम के हमले बड़े पैमाने पर नहीं हैं, फिर भी उसे कुछ समस्या का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि वे पूरी तरह से दोहराव वाले और निरंतर हैं। सैम का समय भी अच्छा नहीं चल रहा है। निकोलस ने देखा कि पंख के कोट को छेदना बेहद कठिन है, लेकिन इससे उसके बाकी हिस्से भी निकल गए जो हमले के लिए पूरी तरह से खुले हैं।
इसलिए उसके आक्रमण की गुंजाइश कम हो गई, लेकिन वह बिल्कुल भी हतोत्साहित नहीं है। सैम ने कम से कम तीन बार करीब से बाल काटे थे और उसकी छाती पर चाकू से वार करने का एक स्पष्ट निशान है। लेकिन जो हैरान हुआ वो खुद निकोलस थे। वह सीने में अधिक गहराई तक प्रवेश नहीं कर पा रहा था। सैम की मांसपेशियां और त्वचा इतनी घनी है कि जब तक वह पूरी ताकत से हमला नहीं करेगा, उसके बाकी सभी हमले सैम को खत्म नहीं करेंगे, वह आसानी से वापसी कर पाएगा। ये दोनों लड़ाई का आनंद ले रहे हैं। इस लड़ाई में ट्रेवर की तरह कोई आकर्षक चाल नहीं है। तत्वों और बड़े पैमाने के मंत्रों का कोई उच्चस्तरीय नियंत्रण नहीं है। जो कुछ भी मौजूद था वह संभावित खतरे का निरंतर दबाव और उनकी इंद्रियों और युद्ध प्रवृत्ति के लिए एक बहुत ही उच्च स्तरीय परीक्षण था। ये दोनों पिन और सुइयों पर हैं। यह न केवल ताकत और तकनीक की लड़ाई है, बल्कि उनकी इच्छा शक्ति की भी लड़ाई है। जो पहला व्यक्ति पीछे हटेगा और डर का संकेत देगा, उसका काम पूरा हो जाएगा। वे चरम सीमा पर हैं। जैसे जैसे वे दोनों लड़ रहे हैं, दर्शक भी अधिक उत्सुक होते जा रहे हैं और उनकी लड़ाई में डूबते जा रहे हैं। वे इसमें पूरी तरह से शामिल हो गए हैं। सैम ने केवल वायु तत्व का उपयोग किया। उसने किसी अन्य तत्व को नियोजित करने का साहस नहीं किया क्योंकि उसे डर था कि यदि उसने एक और तत्व जोड़ा और यदि एक सेकंड के लिए भी लय पर नियंत्रण खो दिया तो वह हार जाएगा। वह निकोलस को मौका देने की हिम्मत नहीं करता। चूंकि दोनों उम्मीदवार उन चरम सीमाओं पर लड़ रहे थे, दर्शकों ने कुछ ऐसा शानदार देखा जिसे वे शायद अपने जीवन में नहीं भूलेंगे। दोनों युवाओं की युद्ध भावना आकार लेने लगी, यानी युद्ध भावना का संयोजन। दोनों युद्ध की आत्माएं एक ही समय पर बनने वाली हैं। निकोलस की ओर से वे एक चार पैर वाले जानवर का छायाचित्र देख सकते थे, जो बहुत आम था क्योंकि अधिकांश मनुष्यों की युद्ध शैली जानवरों से प्रेरित होती है और चूंकि युद्ध की भावना प्रकृति द्वारा बनाई गई एक रूप है, वे हमेशा कुछ ऐसा दिखाएंगे जो इससे संबंधित था जंगली। लेकिन सैम की ओर से उन्होंने कुछ अलग देखा। यह एक ऐसा छायाचित्र था जिसे उन्होंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा था या इसका झुंड भी कभी नहीं देखा था, यहाँ तक कि ड्यूक और जनरलों को भी पता नहीं था कि यह क्या था। लेकिन जब वे दोनों आकृतियों के जादू का इंतजार कर रहे थे ताकि वे चमत्कार देख सकें, तो लड़ाई में अचानक मोड़ आ गया। दोनों में से सबसे अधिक नुकसान झेलने वाले निकोलस अंततः संभल नहीं सके और उनके कंधे पर गंभीर चोट लग गई। सैम ने बार बार उस क्षेत्र को निशाना बनाया ताकि उसे आसानी से समय मिल सके और अब उस कंधे पर छोटे घावों की संचित क्षति के कारण वह खून की कमी के दर्द और प्रभावों को सहन नहीं कर सका। सैम भी बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। उन्हें छाती, पेट, पैर, कलाइयों में भी कई छोटी मोटी चोटें आईं, यहाँ तक कि उनकी गर्दन पर भी हल्का घाव हो गया। लेकिन वह यह मौका लेने से नहीं चुका और उसने अपनी तलवार से कई वार किए। एक एक करके चार तलवारें निकोलस की ओर आईं, जिनमें से दो को तो उसने बचा लिया, लेकिन बाकी दो को लेने से खुद को रोक नहीं सका। उसकी छाती पर गहरा घाव था और इससे पहले कि वह नुकसान सह पाता, सैम आगे आया और उसकी गर्दन पर तलवार रख दी। आपने खो दिया, सैम ने हाफते हुए कहा। इस दुनिया में आने के बाद से बिना किसी चाल और बाहरी कारकों के यह उसकी सबसे कठिन आमने सामने की लड़ाई है।
इससे उन्हें अपने पिछले जीवन के पुराने दिन याद आ गए। निकोलस ने खुद को सहारा देने के लिए अपने भाले का इस्तेमाल किया, नीचे गिरने से इनकार कर दिया और चेहरे पर मुस्कुराहट के साथ सीधे सैम की आंखों में देखा। मुझे लगता है मैंने किया। इसके बाद ही सैम ने अपनी तलवार वापस खींच ली और दोनों एक ही वक्त पर स्टेज पर गिर पड़े। उन्होंने होश नहीं खोया, वे बस एक ब्रेक लेना चाहते थे। अगली बार मैं तुम्हें हराऊंगा, निकोलस ने धीमी आवाज में कहा। तुम सपने देखते रहो, अगली बार मैं तुम्हें बिना किसी तत्व के हरा दूंगा। सैम ने जवाब देकर दिखाया कि वह मात नहीं खाना चाहता। ठंडे चेहरे वाले और ठंडे दिल वाले सैम के लिए यह दुर्लभ है। वह आमतौर पर वापसी नहीं करता है या इस प्रकार के मजाक को पसंद नहीं करता है, लेकिन इस बार उसने ऐसा किया। साफ आसमान की ओर देखते हुए वह मंच पर लेट गए। आज उसे बहुत जीवंत महसूस हुआ। उसका दिल जोश से भरा हुआ था। इस भावना ने उसे उन शब्दों की याद दिला दी जो उसके पिछले जीवन में उसके सबसे करीबी लोगों में से एक ने कहे थे। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितनी चीजों में उत्कृष्टता प्राप्त करते हैं या आप कितने खिताब हासिल करते हैं। एक बात याद रखें सैम, आप हमेशा एक योद्धा रहेंगे और लड़ाई ही वह जगह है जहां आप सबसे ज्यादा जीवंत महसूस करते हैं। भले ही आप इसे नापसंद करते हों या इससे इनकार करते हों, वह सच है। सैम को हमेशा निर्माता और आविष्कारक के रूप में अपनी पहचान पसंद थी, जिससे उन्हें अन्वेषण और सीखने का मौका मिलता है। लेकिन यह उनके पिछले जीवन के अधिकांश समय के लिए पलायन मात्र था। आखिरकार उन्होंने अपना आधा जीवन युद्ध के मैदान में और लाशों के बीच बिताया। भले ही उसे यह नापसंद हो, लेकिन वह गुण उसके दिल और आत्मा में बसा हुआ था और वह इससे इनकार नहीं कर सकता था या उससे बच नहीं सकता था। उसके पास केवल एक ही विकल्प है और वह है इसे अपनाना और जीवित रहना। ड्यूक उस मंच पर खड़ा था जो युद्ध से लगभग नष्ट हो चुका था। उन्होंने मंच के नीचे खड़े दस प्रत्याशियों की ओर क्रम से देखते हुए कहा, आप दस सप्ताह में दक्षिणी सितारा छोड़ देंगे और शाही राजधानी के रास्ते पर होंगे। डेढ़ महीने में राजकुमारी 18 साल की हो जाएगी और उस दिन एक समारोह होगा जो अंतिम होगा साम्राज्य में आपकी प्रतियोगिता का दिन। इससे पहले आपको उन चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा जिनसे पार पाकर आपको खुद को उस समारोह में शामिल होने के योग्य साबित करना होगा। एक और बात, आपने जो पद प्राप्त किया है उसका स्पष्ट महत्व है और जब आप शाही राजधानी पहुंचेंगे तो आपको पता चल जाएगा। एक सप्ताह में सारी तैयारी कर लो और अपने सभी रिश्तेदारों को अलविदा कह दो। हो सकता है कि तुम कुछ समय के लिए दक्षिणी सितारा शहर में कदम न रखो। उस भाषण के बाद सभी लोग अपने अपने रास्ते चले गए। इस सप्ताह में सैम को बहुत सी चीजें करनी हैं और वह है किसी से मिलना, किसी को उपहार भेजना और किसी को संदेश भेजना और आखिरी लेकिन महत्वपूर्ण बात, कुछ ऐसे लोगों से बचना जो उससे बेताबी से मिलना चाहते हैं। उदाहरण के लिए कारीगर टावर प्रमुख। उस व्यक्ति ने व्यावसायिक चरण के पिछले आठ महीनों में सैम से संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन ऐसा करने में असमर्थ रहा। सैम जानता था कि वह उससे क्यों मिलना चाहता है और उसका ऐसा करने का कोई इरादा नहीं है। उसने उस आदमी को एक मौका देने की कोशिश की थी, लेकिन वह लालच में अंधा हो गया था, इसलिए सैम ने उससे बात काट दी और भले ही उसने अपना स्वभाव बदल लिया हो, उसका उस आदमी की बात सुनने का कोई इरादा नहीं है।
जहाँ तक उन लोगों की बात है जिनसे उसे मिलना है, वे तीन टावर प्रमुख हैं। अपनी बैठक में उन्होंने पार्क के भविष्य और हर चीज़ के बारे में बात की और उनकी अनुपस्थिति में उन्हें कैसे काम करना चाहिए। उनके पास बताने के लिए कुछ ही बातें हैं। परिस्थिति में ड्रैगन हॉक जनजाति के सदस्यों को मेरी अनुमति के बिना उनके रोज़गार से नहीं हटाया जा सकता है। आपके पास केवल उनकी ड्यूटी स्थानांतरित करने का अधिकार है। हमारे लाभ साझाकरण के तरीके वही रहेंगे, सिवाय इसके कि आपको प्रत्येक समझौते में अतिरिक्त पाँच प्रतिशत मिलेगा, क्योंकि आप इसका प्रबंधन करेंगे। मुनाफे में मेरा हिस्सा, जिसके बारे में मैं अनुमान लगा सकता हूं कि कितना, किसी गबन से नहीं गुजरना चाहिए, क्योंकि मैं किसी भी समय अपने धन को पुनः प्राप्त करने के लिए अपने विद्वान कारीगर बैच के साथ एक व्यक्ति को भेज सकता हूं। सबसे महत्वपूर्ण बात, कोई भी निर्माण डिजाइन या शिलालेख डिजाइन और यहाँ तक कि व्यवसाय मॉडल हमारे चार लोगों के अलावा किसी और को लीक नहीं किया जाएगा। यदि किसी भी संयोग से वे लीक हो गए तो मुझे आशा है कि आप परिणाम भुगतने को तैयार होंगे क्योंकि मैं घटनाओं की जाँच करने की जहमत नहीं उठाऊँगा। मैं सभी को समान रूप से जवाबदेह ठहराऊँगा। इसलिए बेहतर होगा कि आप यह आशा करें कि आपके अधीनस्थों में कोई गद्दार न हो और कोई अन्य डुकेडो मेरे सभी मंसूबों पर कब्जा न कर ले। जब तक आप ऐसा करते हैं, किसी के लिए भी हमारे व्यवसाय को दोहराने की बहुत कम संभावना है। सैम के शब्दों पर तीनों टॉवर प्रमुख थोड़ा नाराज़ हुए क्योंकि इन सभी शब्दों से पता चला कि सैम को व्यवसाय में उनकी ईमानदारी पर कुछ संदेह है और एक नवजात होने के नाते यह एक अच्छी भावना नहीं है और अभी भी एक युवा व्यक्ति द्वारा चेतावनी दी गई है जो अभी अभी टूटा है, अभी महान क्षेत्र। सैम को भी पता था कि उन्हें ऐसा महसूस होगा, लेकिन उसने अपना इरादा छुपाने की जहमत नहीं उठाई। वह इस दुनिया में केवल कुछ ही लोगों पर भरोसा करता है और ये टॉवर प्रमुख उनमें से एक नहीं है, और यह तब और भी अधिक है जब इसमें अरबों और संभावित रूप से खरबों स्पिरिट स्टोन शामिल हों। सैम खड़ा हो गया और कहने से पहले, मैं समझता हूं कि आप अप्रसन्न हैं, लेकिन मुझे आशा है कि आप इसके बारे में सोचेंगे और मेरे प्रस्थान से पहले रात को मेरे द्वारा तैयार की गई आतिशबाजी को देखने के बाद मेरे शब्दों का पालन करने या न करने का निर्णय लेंगे। उन शब्दों को छोड़ने के बाद सैम वहाँ से चला गया, जिससे वे भ्रमित हो गए कि आतिशबाजी का क्या मतलब है। अगले कुछ दिनों तक छाया चूहे ड्यूटी पर थे। उसे वैन परिवार के मुखिया को एक उपहार भेजना है जो जनरल का पक्ष लेने के लिए सैम को आसानी से मारना चाहता था। जहाँ तक जनरल से बदला लेने की बात है, अगर जनरल को ऐसे ही मरना पड़े तो उसके लिए यह बहुत आसान होगा। तो सैम ने उसके लिए कुछ योजना बनाई है। इन छह दिनों में सैम दूसरी मंजिल पर रहकर किसी गंभीर काम पर काम कर रहा था। मियाँ ने हाइड्रा के रक्त का प्रभाव खोना शुरू कर दिया क्योंकि यह उसके लिए अवशोषित करने के लिए बहुत छोटा हो गया था, इसलिए उसने जल्लाद की तलवार को अवशोषित करने के लिए सब कुछ छोड़ दिया और ब्लेड पहले से ही ग्रेड पांच की तलवार है। अभी अपनी ताकत के साथ इसका उपयोग करना उसके लिए उपयुक्त नहीं था। अब रक्त के प्रभाव से सारा सार समाप्त हो गया और केवल विषैला प्रभाव ही शेष रह गया जो रक्त के सार के प्रभाव के बिना एक या दो वर्ष में नष्ट हो जाएगा। चूँकि यह अत्यंत गुणकारी है, सैम के पास इसका बहुत बड़ा उपयोग है और अब वह इसका उपयोग न केवल उत्परिवर्तित जहरीली जड़ी बूटियां बनाने के लिए कर रहा है, बल्कि वह इसका उपयोग दूसरे उद्देश्य के लिए भी कर रहा है।
टावर के अंदर इन छह दिनों में सैम ने एक बड़े, आसान लेकिन समय लेने वाले प्रोजेक्ट पर काम किया, जबकि छाया चूहों ने उसकी आवश्यक जानकारी एकत्र की। वह जानकारी काले पानी के संबंध में नहीं है। वह किसी भी समय संगठन को निशाना नहीं बनाना चाहता क्योंकि उसके लिए अपनी शक्ति के स्तर के साथ इस पैमाने पर उनसे निपटना काफी कठिन होगा। जानकारी वैन परिवार और जनरल स्पार्क के बारे में है। सातवें दिन, जो इस शहर में उसके प्रवास का आखिरी दिन भी है, सैम सुबह जल्दी बाहर आ गया। उसके पास करने के लिए बहुत सारे काम थे। वह दिव्य आयाम और छाया चूहों का उपयोग करके अपने निवास से बाहर निकल गया और वैन परिवार की संपत्ति में प्रवेश किया। उस संपत्ति में छाया चूहे सावधानी से परिवार के मुखिया की हवेली के पास एक छाया में छिप गए। परिवार का मुखिया पिछले एक सप्ताह से उदास मूड में है। उनके बेटे की मृत्यु हो गई, लेकिन वह इस बात से परेशान नहीं थे। उनके कई रखैलों से कई बेटे हैं और उनमें से सबसे छोटा बेटा खो गया है। उनके पास अभी भी उनका सबसे बड़ा बेटा है, जिस पर उन्हें सबसे ज्यादा गर्व है। वह इस बात से परेशान थे कि उनके बेटे ने लीक कर दी उसकी योजनाएं। उसने सैम के बारे में पूछताछ की और पता चला कि वह काफी प्रतिशोधी है। लेकिन वह अभी पूरी तरह से चिंतित नहीं है, क्योंकि यह कोई तात्कालिक समस्या नहीं है, क्योंकि सैम के पास वैन परिवार के खिलाफ लड़ने की पर्याप्त क्षमता नहीं है। कम से कम वह तो यही जानता था। उसे बस इस बात का डर है कि सैम अपने संपर्कों का इस्तेमाल करके उसके परिवार के सदस्यों के लिए हालात मुश्किल कर देगा, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है जिससे उन पर असर पड़े, जिससे वह और अधिक चिंतित हो गया है। इसलिए पिछले सप्ताह से वह किसी भी संभावित परिदृश्य के लिए उपाय की योजना बनाने में व्यस्त था जिसके बारे में वह सोच सकता था, और इस दिन वह परिवार की बैठक के लिए गया क्योंकि यह आखिरी दिन होगा जब सैम शहर में रहेगा और उन्हें यह सुनिश्चित करना था वह उन पर जो कुछ भी फेंकेगा उसके लिए तैयार रहें। वैन परिवार का मुखिया पीक ग्रांड क्षेत्र विशेषज्ञ है। जब वह हवेली से बाहर निकला तो छाया चूहों ने उसे देख लिया और वे तुरंत अपना काम करने लगे। सैम ने छाया चूहों से जो सीखा उससे पता चला कि इस वैन परिवार के मुखिया की हवेली परिवार के अन्य सभी लोगों के लिए एक प्रतिबंधित क्षेत्र है और उन्होंने हवेली के नीचे एक गुप्त भूमिगत कक्ष में एक और दिलचस्प चीज देखी। अब सैम उस कमरे के अंदर है जब उसने एक घन संरचना को देखा जो रूबिक के घन की तरह दिखती थी। सैम को समझ नहीं आ रहा था कि यह क्या है, लेकिन वह जानता था कि परिवार का मुखिया अधिकांश समय यहीं इसी स्थान पर रहेगा और इस घन के साथ खिलवाड़ करेगा। घन को छिपने की एक संरचना द्वारा संरक्षित किया गया था, लेकिन इसके आसपास कोई अन्य प्रतिभूतियां नहीं हैं क्योंकि परिवार के मुखिया को पूरा यकीन था कि इस बारे में किसी को पता नहीं चलेगा। सैम ने ऊर्जा प्रवाह में एक लूप होल ढूंढकर छुपने की संरचना को तोड़ दिया और क्यूब को ले लिया। उसके बाद वह उस जगह में प्रवेश करते समय छाया की तरह नहीं गया। उसने चूहे के लिए इस कमरे से भागने के लिए एक छोटी सुरंग बनाई जो काफी बड़ी थी और चूहे को सुरंग में ले जाने की अनुमति देकर दिव्य आयाम में प्रवेश किया। हालांकि उनके भागने से पहले सैम ने एक बड़ा घन आकार का ऊर्जा सेल रखा जिससे लगभग पूरा कमरा भर गया। वहां केवल इतनी बड़ी जगह है कि एक आदमी घन के चारों ओर बगल में चल सके। वह शाम को सूरज डूबने का इंतजार करने लगा ताकि वह शहर के बाकी हिस्सों को शानदार नजारा दे सके।
सूरज डूबने के बाद वैन परिवार का मुखिया अपनी हवेली में दाखिल हुआ और एक नियमित आदत के रूप में उसने अपनी आध्यात्मिक भावना को भूमिगत गुप्त कमरे में फैलाया। लेकिन उसे बस इतना महसूस हुआ कि कमरे से भारी मात्रा में आध्यात्मिक ऊर्जा उत्सर्जित हो रही है। जैसे ही वह कमरे में दाखिल हुआ, उसने ऊर्जा कोशिका की एक बड़ी मात्रा देखी और यह बेहद चौंकाने वाला था, लेकिन इससे पहले कि वे सोच पाते कि क्या हो रहा है, सैम के शब्द डंडा। तुम वास्तव में काफी महत्वाकांक्षी और चालाक हो, लेकिन तुम्हें मुझे अपनी सीढ़ी के रूप में इस्तेमाल करने के बारे में नहीं सोचना चाहिए था। अब तुम्हें परिणाम भुगतना होगा। ये शब्द सुनते ही वह समझ गया कि वह व्यक्ति कौन है। उसे अचानक एक बुरा आभास हुआ और उसका अनुमान सही था। क्यूब के विपरीत दिशा में सैम अपने क्यूब पर हाथ रखकर खड़ा था और वह पहले से ही इसे अस्थिर करने के अंतिम चरण पर था। इन ऊर्जा कोशिकाओं का उपयोग करने का एक फायदा यह है कि यह जितना बड़ा होगा, इसे अस्थिर करने में उतना ही अधिक समय लगेगा और विस्फोट होने से पहले बफर अवधि भी अधिक होगी। सैम ने ऊर्जा कोशिका को अस्थिर करना समाप्त कर दिया और दिव्य आयाम में प्रवेश किया, जिसे छाया चूहा सुरंग के माध्यम से ले गया और जितनी तेजी से हो सके आगे बढ़ा। दूसरे छोर पर पहुंचने के बाद, जो हवेली से कुछ गज की दूरी पर है, उसने क्रिस्टल को खुले में छोड़कर दिव्य आयाम में प्रवेश किया। बूम! एक जोरदार धमाका हुआ और जमीन हिल गई। दिव्य आयाम का क्रिस्टल आसपास की एकमात्र चीज थी जो विस्फोट को सहन करने में सक्षम थी, क्योंकि इसे एक ऐसे प्राणी द्वारा बनाया गया था जो इस साम्राज्य और यहाँ तक कि पूरे ग्रह पर किसी की भी कल्पना से परे शक्तिशाली है। तो यह एकमात्र ऐसी चीज थी जो विस्फोट से क्षतिग्रस्त नहीं हुई थी, लेकिन फिर भी यह संपत्ति से बाहर उड़ गई थी। पूरा शहर सतर्क हो गया जब उन्होंने आकाश में लाल चमक के साथ भारी मात्रा में अग्नि तत्व ऊर्जा को फूटते देखा। मुख्य सदस्यों के क्वार्टरों के साथ साथ वैन परिवार की संपत्ति के चारों ओर सब कुछ पूरी तरह से एक झुलसते और पिघले हुए चट्टानी गड्ढे में बिखर गया था। ड्यूक, जनरल, आम लोग, टावर प्रमुख, कुलीन परिवार सभी ने उस विशाल विस्फोट को देखा। मध्य क्षेत्र का आधा हिस्सा उन झटकों को महसूस कर सकता था। दैवीय आयाम के नष्ट हो जाने के बाद सैम ने एक छाया चूहे को उसे ले जाने दिया और जनरल की संपत्ति में प्रवेश किया। हालांकि इस बार उसने जनरल की हवेली में एक पत्र छोड़ा और संपत्ति के एक खुले स्थान पर एक छोटा विस्फोट किया। बूम! एक और विस्फोट जो पिछले विस्फोट जितना बड़े पैमाने का नहीं था, जनरल की संपत्ति में हुआ। वह हवेली से बाहर भागा और रास्ते में लिविंग रूम में एक पत्र पाकर आश्चर्यचकित रह गया। लेकिन वह फिर भी घटनास्थल की ओर दौड़ा और यह देखने के बाद कि ज्यादा नुकसान नहीं हुआ, उसके विचार शांत हो गए और पत्र पढ़ने के लिए वापस चला गया। वैन परिवार और उसकी हवेली में विस्फोट देखने के बाद वह स्पष्ट रूप से जानता था कि इसे लिखने वाला कौन था। उसे पसीना आ रहा था क्योंकि घबराहट के कारण उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। पत्र में कुछ ही शब्द हैं। मुझे आशा है कि आपको अलविदा कहने के लिए मैंने जो आतिशबाजी की योजना बनाई थी वह आपको पसंद आई होगी। लेकिन जाने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं और वह यह है कि आपका जीवन अब आपका नहीं है, इसे लेना मेरा है और मैं इसे केवल अस्थायी रूप से आपके पास छोड़ रहा हूं। यह मूल रूप से इस तथ्य से साबित हो सकता है कि मैं उस दयनीय स्थिति को ले सकता हूं जब चाहूं तेरी जिंदगी। अगली बार जब मैं दक्षिणी सितारा शहर में प्रवेश करूंगा तो आप अपना वह जीवन खो देंगे। तुम्हें पता नहीं होगा कि मैं इसे कैसे लूंगा, कब लूंगा और किस परिसर में लूंगा। तब तक आप अपने जीवन को पूर्णता से बेहतर बनाएं।
जनरल लगभग घुटनों के बल बैठ गए क्योंकि उनके पैर झुक गए थे। उन्होंने खुद को सहारा दिया और खुद को सोफे पर बैठने के लिए मजबूर किया। यह पहली बार था जब उसे इतना डर लगा कि उसका पूरा शरीर पसीने से लथपथ हो गया। उसने कभी नहीं सोचा था कि उसे अपना जीवन डर के साये में जीना पड़ेगा, लेकिन पत्र को देखकर और वैन परिवार में हुए भारी विस्फोट को महसूस करते हुए वह इस विचार से कांपने से खुद को नहीं रोक सका। अब पहली बार उसे अपनी जान का डर सताने लगा और इसका कारण उसकी किशोरावस्था का एक युवक था। उस रात शहर के कई बड़े लोगों को सैम की ओर से सचेतक कॉल मिली। अगली सुबह सैम अन्य उम्मीदवारों और वॉट के साथ ड्यूक की हवेली में इकट्ठे हुए। उस दिन ड्यूक ने सैम को बिल्कुल अलग नजरिए से देखा। सबसे पहले वह सैम के बारे में केवल इस शर्त पर चिंतित था कि वह भविष्य में जो भी प्रभाव प्राप्त करेगा उसका उपयोग करेगा और उनसे बदला लेगा। लेकिन कल की आतिशबाजी कुछ ऐसी थी जिसने उसे एक नई समझ दी। वह नहीं जानता कि सैम ने यह कैसे किया, लेकिन खतरा वास्तविक था और उसे इस बात पर भी पर्याप्त भरोसा नहीं है कि क्या वह उस आध्यात्मिक ऊर्जा विस्फोट में फंस गया था। उन्होंने वैन परिवार की संपत्ति का दौरा किया जो लगभग पूरी तरह से नष्ट हो गई थी और देखा कि आध्यात्मिक ऊर्जा पूरी तरह से उथल पुथल में थी। एक अनुचर उस स्थान में प्रवेश करते ही मर जाएगा। वह पूरी तरह से आश्चर्यचकित था और जब उसने जनरल के पत्र के बारे में सुना तो वह स्थितियों के बारे में सोचने और याद करने से खुद को नहीं रोक सका कि क्या उसने सैम को किसी भी तरह से नाराज किया था। वह इस बात के लिए भी आभारी थे कि उनके बेटे और सैम के बीच कुछ प्रकार की दोस्ती है, जिससे उन्हें सहज महसूस हुआ। सभी के इकट्ठा होने के बाद ड्यूक ने दस कार्ड निकाले जो एक क्रेडिट कार्ड के आकार के थे। उन्होंने प्रत्येक अभ्यर्थी को एक कार्ड दिया। सैम ने कार्ड देखा, एक तरफ उसका नाम था और दूसरी तरफ एक नंबर था। इसमें छियालीस हजार तीन सौ सात दिखाया गया। यह उसके द्वारा प्राप्त अंकों की संख्या प्लस दस हजार है। फिर ड्यूक ने उनसे कहा, ये कार्ड बाकी प्रतियोगिता के लिए आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण हैं और आप इसे अपने स्थानिक रिंगों में नहीं रख सकते हैं, इसलिए सुनिश्चित करें कि वे सुरक्षित हैं। पीछे की संख्या आपके वर्तमान अंकों की संख्या है और आपको अपनी रैंकिंग के आधार पर अतिरिक्त अंक मिले हैं। उसके बाद वह उन्हें ड्यूक की संपत्ति के प्रांगण में ले गया और कहा, शाही राजधानी इस जगह से ज्यादा दूर नहीं है और हमारे पास रिपोर्ट करने के लिए एक सप्ताह का समय है, इसलिए मैंने आपकी यात्रा के लिए कुछ उड़ने वाले प्रकार के जानवरों को तैयार किया है। मैं आपके साथ शाही जगह पर रहूंगा, इसलिए आपको सुरक्षा के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब एक जानवर चुने जिसे आप चाहते हैं। उसने ताली बजाई और कुछ परिचारक कुछ जानवरों को जंगल से बाहर ले आए। वहां सभी प्रकार के जानवर हैं, यहां तक कि एक बवंडर फाल्कन भी है जो वॉट के पास है। अधिकतर स्तर चार होते हैं और प्रत्येक व्यक्ति एक चुन सकता है। केवल चार लोग ऐसे हैं जिन्हें कोई दिलचस्पी नहीं है। सैम, वॉट, निकोलस और जोश। क्या आप नहीं लेने जा रहे हैं? निकोलस ने सैम से पूछा। फिर आप क्यों नहीं चुन रहे? ठीक है, हमारे पास अपने हैं। इससे पहले कि वह वाक्य पूरा करता, तीन विशाल जीव आंगन से बाहर आ गए, जिससे उम्मीदवार जिन जानवरों का परीक्षण कर रहे थे वे भयभीत हो गए। सुनहरी हवाओं के साथ तीन बाघ जंगल से बाहर आए। जो सबसे आगे था उसका आकार सामान्य बाघ से दस गुना था और उसकी आभा से सैम को पता चल गया कि यह कम से कम लेवल छह का है। शेष दो स्तर चार हैं।
बाहर आते ही वे जोश और निकोलस की ओर दौड़े। निकोलस ने बाघ के सिर को गले लगाया और सैम को देखकर मुस्कुराया। सैम ने सिर्फ सिर हिलाया और चुप रहा। उन्होंने सिर्फ उन जानवरों को देखा जिन्हें उम्मीदवार चुनने की कोशिश कर रहे हैं। इस समय ड्यूक ने कहा, ऐसा जानवर चुनने का प्रयास करें जिसके साथ आप सहज हों। वे शाही राजधानी में काम आ सकते हैं। आपको अक्सर राजधानी में घूमना पड़ सकता है और हमेशा चलना कठिन होगा क्योंकि राजधानी बहुत बड़ी है। यह एक उपहार होगा मेरी ओर से तुम्हारे लिए। इन शब्दों पर फिलिप तुरंत सैम के पास वापस भागा और पूछा, यह कौन सा जानवर सबसे अच्छा है? क्यों? यह मुफ्त होने वाला है तो मुझे वह क्यों नहीं लेना चाहिए जो सबसे मूल्यवान है? मैं तुम्हें वह खरीदने की सलाह देता हूं जो सबसे उपयुक्त हो। ठीक है, फिर यह भी बताओ कि सबसे उपयुक्त, सबसे मूल्यवान कौन सा है। इस पर सैम ने अपनी आंखें घुमाई और जानवरों की ओर देखा। कुछ गहराई से देखने के बाद उसने देखा कि जानवर हालांकि बहुत उच्च श्रेणी के नहीं हैं, फिर भी काफी सभ्य हैं। उन्होंने हवा और धातु तत्वों वाले एक बाज जैसे जानवर की ओर इशारा किया और कहा, स्टील पंखों वाला हॉक, वह आपके लिए अधिक उपयुक्त है। यह कितना मूल्यवान है? इस मूल्य के बारे में आप किस चीज के प्रति आसक्त हैं? यह स्तर चार का जानवर है और इसका रक्त वंश अच्छा है, यह काफी मूल्यवान है। फिर जब आप इसकी तुलना स्काई या यानवू से करते हैं तो यह कैसे काम करता है? यह ज्यादा से ज्यादा पैंथर्स के स्तर पर है, तो यह उतना अच्छा नहीं है। सैम लगभग इस आदमी को पीट पीट कर मार डालना चाहता था। इससे पहले कि कोई इसे छीन ले, बेहतर होगा कि आप इसे उठा लें। ठीक है, मैं बस एडजस्ट कर लूंगा। इस बार सैम ने सचमुच इस लड़के के सिर पर तमाचा मारा। अपने जानवरों को चुनने के बाद सैम और वॉट ने एक को चुनने की जहमत नहीं उठाई क्योंकि उनके पास अपने होवर बोर्ड थे और यदि जानवर पूरी तरह से आवश्यक है तो उन्हें इससे कोई समस्या नहीं थी। उसके पास एक से अधिक हैं जो इन सभी स्तर चार जानवरों को एक पल में गायब कर सकते हैं। यदि उसने वास्तव में एक को अंदर ले लिया तो उसके पास मौजूद जानवरों के साथ रहने पर वे अपनी सारी ताकत और आत्मविश्वास खो सकते हैं। बार बार पुष्टि करने के बाद कि उसे किसी जानवर की जरूरत नहीं है, समूह आगे बढ़ गया। ड्यूक ने लेवल छह गोल्डन विंग्ड टाइगर की सवारी की, जिस पर उनके दो बेटे अपने लेवल चार की सवारी करते थे। बाकी लोग उन जानवरों पर सवार हुए जिन्हें उन्होंने चुना था। सैम ने एक बात देखी, ये जानवर जंगली नहीं हैं, इन्हें शिशुओं के रूप में पकड़ा जाता है और फिर पुरुषों द्वारा पाला और प्रशिक्षित किया जाता है। इन्हें प्रशिक्षित करने वाले ये लोग बीस्ट टैमर हैं, जो एक ऐसा पेशा है जिसकी चार प्रमुख टावरों जितनी लोकप्रियता नहीं है, क्योंकि लोगों को इन जानवरों को काबू करने वालों से जो पालतू जानवर मिलते हैं वे पालतू और मधुर हो सकते हैं, लेकिन खरीदार को उन पालतू जानवरों के साथ वास्तव में संबंध बनाने के लिए बहुत प्रयास करना पड़ता है। सैम वास्तव में उन्हें पसंद नहीं करता था क्योंकि जानवरों को उनकी कुछ जंगली प्रकृति पसंद थी जो उनमें गहराई में दबी होगी। सैम और वॉट ने अपने बोर्ड पर समूह का अनुसरण किया। हालांकि यात्रा लंबी है, वे अक्सर रुकते हैं। एक बोर्ड पर खड़े होने में किसी जानवर पर बैठने की तुलना में अधिक मेहनत नहीं लगती है।
इसलिए वे शाही राजधानी में पूरी तरह से उतरे। प्रवेश के लिए एक टोल शुल्क है। सैम और अन्य उम्मीदवारों के पास विशेष विशेषाधिकार है जो जानवरों पर भी लागू होता है, लेकिन सैम को वाट और शेष जानवरों के लिए भुगतान करना पड़ता है। फाल्क के लिए भुगतान करना है और इसका श्रेय उसे मिले नए विद्वान कारीगर बैच को है। उस प्रक्रिया के बाद अब उन्हें फ़्लाइट के ज़रिए शहर में प्रवेश करने का परमिट मिल गया है। वे एक ऐसी संपत्ति में उतरे जो दक्षिणी स्टार में उनकी संपत्ति के समान है। वहाँ अन्य ड्यूकडम्स भी हैं जो अभी आ रहे हैं। ड्यूक ने संबंधित अधिकारियों को अपने आगमन की सूचना देने के लिए अपना निर्धारित निवास छोड़ दिया। उस रात ड्यूक ने उन्हें राजधानी में आने के बारे में कुछ सलाह दी। उन्होंने विशेष रूप से किसी भी कुलीन परिवार को नाराज़ न करने पर ज़ोर दिया और उन्हें असाधारण रूप से चेतावनी दी कि वे चार टावरों के वंशजों को नाराज़ न करें और इससे भी अधिक शाही परिवार के राजकुमारों और राजकुमारियों के बारे में जो वर्तमान सम्राट की व्यभिचारिता का परिणाम है। उनकी प्रतियोगिता कल होगी और एक महीने तक चलेगी। सैम इसके लिए बहुत उत्सुक है, क्योंकि इस महीने के बाद वह यह पता लगाने के करीब होगा कि पर्दे के पीछे के ये लोग वास्तव में क्या चाहते हैं। वह इस बात पर भी योजना बना रहे हैं कि उन्हें अपने कारोबार का दायरा बढ़ाने और अधिक धन कमाने के लिए किस तरह के उपाय करने चाहिए। साथ ही उसे काले पानी से निपटने का रास्ता भी खोजना होगा। उन्होंने जो देखा, उससे पता चला कि ब्लैक वाटर का मुख्य मुख्यालय इसी शहर में होगा और संगठन का आपस में बहुत विस्तृत सूचना हस्तांतरण है और उन्हें यकीन है कि सारी जानकारी राजधानी मुख्यालय में होगी। यदि वह उस पर अपना हाथ जमा सके तो वह संगठन के साथ अधिक आसानी से निपट सकेगा। सैम अपने कमरे में बिस्तर पर लेट गया। वह उन चीज़ों के बारे में सोच रहा है, जिनसे उसका सामना राजधानी में होने वाला है और उसे जो कार्ड दिया गया था, उससे वह कुछ चीज़ों की भविष्यवाणी कर सकता है, जो सही भी हो सकती हैं और नहीं भी। उसने क्षितिज की ओर देखा और सो गया। अगले दिन जैसे ही सूरज निकला, सभी उम्मीदवार एस्टेट के मैदान में इकट्ठे हुए, जहाँ दक्षिणी सितारा शहर की एस्टेट के समान एक मंच था, एक व्यक्ति जिसकी तेज आभा थी और वह लगभग तीस के आसपास का दिखता था, वह अपनी पीठ के पीछे हाथ रखकर खड़ा था। उसकी कमर पर एक लंबी तलवार लटकी हुई थी। उनकी उपस्थिति उनके द्वारा उठाई गई तलवार की तरह तेज है और इसने पूर्ण सम्मान और स्वीकार्यता का आदेश दिया। यह आभा पैदा नहीं की जा सकती, यह प्रयासों, असफलताओं और उपलब्धियों से प्राप्त होती है। उन्होंने भीड़ को देखा और कुछ देर की शांति के बाद बोले, मैं ओरियन साम्राज्य की सेना का मार्शल जनरल हूँ। मुझे स्वॉर्ड मार्शल के नाम से भी जाना जाता है। आप सभी उम्मीदवार पूरे साम्राज्य से 25 वर्ष से कम उम्र के युवाओं में से चुने गए हैं। आप सभी साम्राज्य की प्रतिभा, क्षमता और भविष्य का प्रतिनिधित्व करते हैं। लेकिन यह तो केवल शुरुआत है। आप सभी को अब तक की सभी प्रतियोगिताओं में से सबसे कठिन का सामना करना पड़ेगा। आप जिन सभी प्रतियोगिताओं से गुजरे हैं, उनमें आपको नियमों और विनियमों द्वारा संरक्षित किया गया है, जो आपके विरोधियों द्वारा छल, योजनाओं और जाल के उपयोग को सीमित करते हैं। लेकिन इस बार प्रतियोगिता में उतने नियम नहीं होंगे जो आपकी सुरक्षा कर सकें। आप योजना बना सकते हैं, फंसा सकते हैं, लेकिन जो मायने रखता है वह यह है कि आप जीतें। इस चुनौती के लिए क्या आपके पास अनुयायियों की एक सेना है जो आपकी आज्ञा सुनती है? आप उनका उपयोग कर सकते हैं।
आप जानवरों से अपनी बात मनवा सकते हैं। उन्हें करने दो। आप कार्य पूरा नहीं कर सकते, लेकिन दूसरों से उनके परिश्रम का फल छीन सकते हैं, उन्हें लूट सकते हैं। आप अपने सभी विरोधियों को गुमराह कर सकते हैं, ऐसा करें। अगले महीनों के लिए जानबूझकर हत्या करने और अपने साथी प्रतिस्पर्धियों पर उच्च स्तर के अधीनस्थों के उपयोग को छोड़कर लगभग सभी दाव बंद हैं। वह एक सेकंड के लिए रुके और उन उम्मीदवारों की ओर देखा जो अब फुसफुसा रहे थे और धीमी आवाज में चर्चा कर रहे थे, उनमें जोर से बात करने की हिम्मत भी नहीं थी। वे अवचेतन रूप से अपनी आवाज धीमी कर रहे हैं ताकि वे मार्शल का ध्यान आकर्षित न कर सकें। दस सेकंड के संक्षिप्त विराम के बाद मार्शल ने अपना भाषण जारी रखा। आपकी प्रतियोगिता आज से अगले तीस दिनों के लिए शुरू होगी। इकतीसवें दिन ओरियन के सम्राट की सबसे छोटी बेटी राजकुमारी नताली 18 वर्ष की होने जा रही है और प्रतियोगिता के विजेता अतिथि के रूप में उस समारोह में भाग लेंगे सम्मान का। अब प्रतिस्पर्धा के एजेंडे और नियमों के बारे में। आप सभी को आपके ड्यूक द्वारा दिए गए कार्ड मिल गए होंगे। वे कार्ड प्रतियोगिता के लिए महत्वपूर्ण हैं। आपका उद्देश्य कार्डों पर अपना हाथ जमाना है और अपने विरोधियों के कार्डों से अंक अपने कार्डों में स्थानांतरित करने का प्रयास करना है। इसके अलावा शहर में विभिन्न स्थानों पर कई खाली कार्ड छिपे हुए हैं और कई ग्रेड के हैं। कांस्य card, silver card, gold card, crystal card से शुरू। कार्ड का ग्रेड जितना ऊंचा होगा, उसे प्राप्त करने में कठिनाई उतनी ही अधिक होगी और कार्ड से आपको उतने अधिक अंक प्राप्त होंगे। इन कार्डों को कहां से प्राप्त किया जाए, इसकी जानकारी शहर में ही कुछ विशेष रूप से छिपे हुए सुरागों द्वारा दी जाएगी। अंक प्राप्त करने की तीसरी विधि सैन्य मिशनों, सिटी गार्ड मिशनों, कुछ विशेष मिशनों को स्वीकार करना है, जिनके लिए विभिन्न व्यवसायों आदि में आपकी विशेषज्ञता की आवश्यकता हो सकती है। इस संपत्ति में एक मिशन बोर्ड और एक कार्यालय है, जिसका प्रभारी एक व्यक्ति है जो मिशन के मुद्दे की निगरानी करता है। तो मिशन का अंतिम और मुख्य लक्ष्य यह है कि आप सभी को अंक प्राप्त करने हैं और जितना हो सके उतने अंक प्राप्त करने हैं। महीने के अंत तक जिन दस उम्मीदवारों के सबसे अधिक अंक होंगे वे विजेता होंगे और बाकी उम्मीदवार बाहर हो जाएंगे। चुने गए दस उम्मीदवारों को राजकुमारी के जन्मदिन पर सभी सम्मानित मेहमानों के सामने आपस में रैंकिंग तय करने के लिए आमने सामने की लड़ाई से गुजरना होगा। जैसा कि मैंने पहले उल्लेख किया है, यह प्रतियोगिता का लक्ष्य और नियम है। आप अपनी पसंद का कुछ भी करने में सक्षम हैं, लेकिन आप निचले स्तर के प्रतिस्पर्धी को दबाने के लिए अपने उच्च स्तर के अधीनस्थों का उपयोग नहीं कर सकते। आप कार्ड चुरा सकते हैं और उसमें से अंकों को अपने कार्ड में स्थानांतरित कर सकते हैं और बिंदु हस्तांतरण की प्रक्रिया दोनों कार्डों को संपर्क में रखकर और अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा और आध्यात्मिक भावना का उपयोग करके एक कार्ड से दूसरे कार्ड में अंक को मजबूर करने के द्वारा की जाती है। शहर में छुपे हुए कार्ड इसी तरह काम करते हैं। आप टीमों में काम कर सकते हैं या आप व्यक्तिगत रूप से भी काम कर सकते हैं। और एक और बात यह है कि आप एकाधिक कार्ड का उपयोग कर सकते हैं। आप मिशन कार्यालय में कार्ड खरीद सकते हैं और यदि आप किसी टीम के लिए बनाए गए कार्ड में अंक संग्रहित करना चाहते हैं तो आप एक टीम कार्ड भी बना सकते हैं।
उस कार्ड के पॉइंट्स सीधे उस टीम के किसी भी व्यक्ति को ट्रांसफ़र नहीं किए जा सकते हैं। उन्हें ट्रांसफ़र करने के केवल दो तरीके हैं और एक मिशन कार्यालय में है और दूसरा तरीका उस व्यक्ति के लिए है जो पॉइंट्स ट्रांसफ़र करना चाहता है, बाकी के पास उसका अधिकार है। टीम के साथी। हालाँकि उस टीम के विरोधियों के पास उन अंकों को अपने कार्ड में स्थानांतरित करने के लिए कोई प्रतिबंध नहीं है। याद रखें कि महीने के अंत तक केवल व्यक्तिगत कार्ड के अंदर के अंक ही गिने जाएँगे और वह भी उम्मीदवार के पास केवल एक ही कार्ड में सभी अंक होने चाहिए, अन्यथा सबसे अधिक अंक वाले कार्ड को शेष कार्ड छोड़ने पर विचार किया जाएगा। जहाँ तक उन लोगों की बात है जो कुलीन और शाही परिवार से हैं, आप किसी ऐसे व्यक्ति का उपयोग नहीं कर सकते जो साम्राज्य के अधीन किसी भी प्राधिकारी के अधीन काम कर रहा हो। वे आपको कोई जानकारी नहीं दे सकते, आपको युद्ध में कोई सहायता नहीं दे सकते, आपके साथी प्रतिस्पर्धियों को रोकने में आपकी सहायता नहीं कर सकते। उन लोगों में अधिकारी, सैनिक, सिटी गार्ड कमांड आदि शामिल हैं। यदि वे लोग नियम का उल्लंघन करते हैं और मदद करते हैं तो प्रतिस्पर्धी के साथ साथ नियम का उल्लंघन करने वाले व्यक्ति को सैन्य सड़क से नरक तक की सजा दी जाएगी। सजा मेरे ही हाथों से दी जाएगी और शाही परिवार के लोग भी अपवाद नहीं हैं। जैसे ही उन्होंने घोषणा की, उन्होंने एक संक्षिप्त विराम दिया और जारी रखा। अब से दो घंटे बाद प्रतियोगिता की शुरुआत का संकेत दिया जाएगा। तब तक जो लोग अतिरिक्त कार्ड खरीदना चाहते हैं, टीम पंजीकरण आगे बढ़ सकते हैं। दो घंटे के बाद आपको अपनी प्रतियोगिता शुरू करने की अनुमति है। इतना कहकर मार्शल वहाँ से चला गया। प्रत्येक उम्मीदवार ने तुरंत उन सदस्यों के साथ चर्चा शुरू कर दी जो उनके जैसे ही ड्यूकडम से हैं, यह देखने के लिए कि क्या वे एक टीम बना सकते हैं। यहाँ तक कि दक्षिणी शुरुआत के लोग भी ऐसा करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन सैम ने समूह छोड़ दिया और अकेले मिशन कार्यालय की ओर चल दिया। क्या मैं पूछ सकता हूँ, एक अतिरिक्त कार्ड की लागत कितनी है? उन्होंने कार्यालय के काउंटर पर बैठे अधेड़ उम्र के व्यक्ति से विनम्रता से पूछा। दस शून्य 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 स्पिरिट पत्थर। अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने उदासीन स्वर में कहा, लेकिन वह कोई बदलाव देखने के लिए सैम की अभिव्यक्ति पर गौर कर रहा था। मल्टीपल कार्ड योजना वास्तव में उम्मीदवारों के लिए एक अतिरिक्त जीवन रेखा है। तो लागत काफ़ी अधिक है। इसे खरीदना आसान नहीं है, क्योंकि 10 मिलियन कोई ऐसी रकम नहीं है जिसे कोई भी आसानी से निकाल सके। लेकिन अधिकारी एक ही समय में निराश और आश्चर्यचकित था, क्योंकि सैम ने शांति से एक स्पेस जेड अंगूठी ली और मेज पर रख दी। दस कार्ड कृपया। मध्यम आयु वर्ग का व्यक्ति प्रतिक्रिया देने से पहले एक सेकंड के लिए स्तब्ध रह गया। उसने अंतरिक्ष जेड अंगूठी ली और अंदर देखा तो सौ मिलियन स्पिरिट पत्थर मिले। उसने फिर से सैम के डेविल में केयर रवैये को देखा क्योंकि इतनी बड़ी रकम धकेलते समय उसने पलक भी नहीं झपकाई थी। लेकिन वह अपनी श्रद्धा से बाहर आया और पूछा, क्या आप चाहते हैं कि सभी कार्ड आपके नाम से पंजीकृत हों? हाँ। उसके बाद कार्ड पर सैम के आध्यात्मिक ऊर्जा हस्ताक्षर संलग्न करने की प्रक्रिया होती है। कुछ ही मिनटों में सैम बाहर आया और उसने फिलिप और जैक को प्रवेश द्वार की ओर चलते देखा। आप हमारा इंतज़ार कर सकते थे। आप इतनी तेज़ी से क्यों भाग गए? फिलिप ने मिलते ही पूछा। टीम के गठन पर उस निरर्थक चर्चा में मेरी कोई दिलचस्पी नहीं है। वे अभी बकवास करेंगे और फिर पिछले कुछ दिनों में आपस में मौत तक लड़ेंगे। इसे सुनने का क्या मतलब है?
मैंने सोचा भी था, आप दोनों उनके साथ एक टीम बनाने में रुचि रखते हैं। सैम ने उत्तर दिया, नहीं, मैं तो बस उन सभी उच्च धार्मिक बातों को सुनना चाहता था जो वे एक दूसरे से कहेंगे, ताकि मैं अंत में लड़ाई का और भी अधिक आनंद ले सकूँ। फिलिप ने शरारती मुस्कान के साथ कहा, मुझे आप जैसे मनोरोगी की परवाह नहीं है। अगर आप अतिरिक्त कार्ड खरीदना चाहते हैं तो बेहतर होगा कि आप लोग जल्दी करें। मुझे घर खरीदने के लिए शहर जाना है, मैं इस जगह पर नहीं रह सकता। बस एक सेकंड रुकें। दोनों जल्दी जल्दी ऑफिस में चले गए। कुछ मिनटों के बाद वे प्रत्येक के साथ पांच कार्ड लेकर बाहर आए। फिलिप के चेहरे पर उदासी भरे भाव थे। बिजनेस चरण से मुझे जो भी कमाई हुई वह लगभग खत्म हो गई है। सैम, तुम बहुत अमीर हो, अगर तुम हमारे लिए ये कार्ड खरीदोगे तो कैसा रहेगा? सैम ने अपनी आंखें घुमाई और ठंडे स्वर में कहा, जैसे कि जो पैसा आपने खर्च किया वह आपका ही है। आपको बेहतर याद है, आपने जो व्यवसाय किया उसके लिए निवेशक कौन है। मैं पहले से ही इतना उदार हूं कि मैंने अपनी पूंजी वापस नहीं मांगी। दिवास्वप्न मत देखो। वाट इंतजार कर रहा है, मुझे करना होगा जाना। इस बार उसने उत्तर की प्रतीक्षा नहीं की और चला गया। वॉट मंच पर उनका इंतजार कर रहा है। जैसे ही वे आए, वह उनकी ओर चला गया और उनमें से चार गेट पर चले गए। उनमें से किसी ने भी टीम और टीम कार्ड बनाने के बारे में कुछ भी उल्लेख नहीं किया, क्योंकि उनके पास इतना भरोसा है कि उन्हें अपने सहयोग के लिए टीम कार्ड की आवश्यकता नहीं है। एस्टेट से बाहर निकलने के बाद जैक और फिलिप अपने नए पालतू जानवरों पर सवार हो गए, जबकि सैम और वॉट ने हमेशा की तरह अपने बोर्ड पर जाने का विकल्प चुना। राजधानी बहुत बड़ी है और यहाँ बहुत से लोग यात्रा के लिए अपने पालतू जानवरों का उपयोग करते हैं। चलने वाले लोग ज्यादा नहीं हैं। वे आर्टिसन टॉवर पर गए और सैम ने उसी तरह का इस्तेमाल किया जैसा उसने दक्षिणी स्टार में इस्तेमाल किया था। रैंक पांच आर्किटेक्चर कारीगर से संपर्क किया और घर ढूंढने में मदद मांगी। दक्षिणी सितारे की तरह शाही राजधानी को भी विभिन्न क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। केंद्रीय क्षेत्र रईसों और शाही परिवार के लिए है और कोई भी उस स्थान में प्रवेश नहीं कर सकता है। कुलीनों के अलावा चार पेशेवर टावरों के अधिकारी और बड़े लोग भी वहां रहते हैं। गार्ड किसी को भी आसानी से उस जगह में प्रवेश नहीं करने देते थे। व्यक्ति के पास अत्यंत उच्च दर्जा होना चाहिए या उसके पास अंदर रहने वाले लोगों का निमंत्रण होना चाहिए। उस क्षेत्र के बाहर अमीर लोग जो कुलीन नहीं हैं, रहते हैं। यह आंतरिक क्षेत्र है। उसके बाहर का क्षेत्र व्यावसायिक क्षेत्र है और अंतिम क्षेत्र सामान्य क्षेत्र है। सैम ने इनर जोन में एक घर खरीदा। यह कोई हवेली नहीं है, बल्कि यह केवल एक डुप्लेक्स घर है जिसमें एक छोटा सा यार्ड है, लेकिन फिर भी उसके लिए इसकी कीमत 50 मिलियन है। घर खरीदने के बाद वे चारों खाना खाने के लिए पास के एक रेस्तरां में गए। खाना खाते समय वे प्रतियोगिता के बारे में चर्चा करने लगे। सैम ने सबसे पहले अपने ज्ञात डेटा को व्यवस्थित किया। प्रत्येक ड्यूकडोम से एक टीम होती है और शाही राजधानी से दो टीमें होती हैं। प्रत्येक टीम में दस दस सदस्य हैं। अब जब प्रतियोगिता शुरू हुई तो टीमें विभाजित हो गईं और प्रतिभागियों की संख्या केवल सौ ही मानी जानी चाहिए। सभा के दौरान सैम ने शेष टीमों, विशेष रूप से राजधानी की दो टीमों का अवलोकन किया। उन दो टीमों में से एक पूरी तरह से कुलीनों और अधिकारियों की संतानों से बनी है। दूसरी टीम आम लोगों की है।
नौ टीमों के नेता प्रसिद्धि और धन के लोग लग रहे थे, क्योंकि वह गर्व और अहंकार देख सकते थे। ये लोग अपने संबंधित ड्यूकडम्स के ड्यूक या जनरलों के वंशज हो सकते हैं। जहाँ तक पहली शाही टीमों के नेता की बात है, उन्हें नाथन राजकुमार और राजकुमारी का बड़ा भाई कहा जाता है। वह युवराज के बाद दूसरा सबसे पसंदीदा राजकुमार है, क्योंकि वे दोनों एक ही मां से हैं और राजकुमारी भी। हालाँकि दूसरी टीम का नेता थोड़ा दिलचस्प है, क्योंकि उस व्यक्ति ने ऐसी पोशाक पहनी थी जिससे यह बताना मुश्किल था कि वह पुरुष है या महिला, और यहाँ तक कि उसका चेहरा भी नकाब से ढका हुआ था, जो यह सुनिश्चित करने के लिए खुदा हुआ लग रहा था कि उनका चेहरा छिपा हुआ है। यहाँ तक कि दूसरी टीम के दूसरे रैंक वाले ने भी वही पोशाक पहनी थी, सिवाय इसके कि दूसरे रैंक वाले का रंग मैरून था, जबकि पहले रैंक वाले का रंग काला था। उन्होंने जो देखा उसके अनुसार उच्चतम साधना स्तर चार या पांच में मध्य चरण महान क्षेत्र चरण की है। सबसे कम एक चरम चरण नौसिखिया है। ये वे सभी बातें हैं जो उन्होंने सभा में देखी, सुनी या जानी। तो हमें प्रतियोगिता में आगे कैसे बढ़ना चाहिए? क्या हमें टीमों को एक समय में एक ही व्यक्ति को लक्षित करना चाहिए? फिलिप ने मांस का एक बड़ा टुकड़ा काटते हुए पूछा। खैर, मैं जो देख रहा हूं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हम क्या करते हैं, क्योंकि ऐसे बहुत कम लोग होंगे जो टीम नहीं बना रहे होंगे। इस बात की बहुत अधिक संभावना है कि प्रथम रैंक वाले अकेले रह जाएंगे, क्योंकि वे ही हैं किसी भी टीम के लिए प्रमुख लक्ष्य। और टीमें बहुत बड़ी नहीं होंगी क्योंकि धोखा दिए जाने की संभावना अधिक होगी, क्योंकि हर व्यक्ति पर नजर रखना कठिन होगा। इसलिए अगर हम टीम के खिलाड़ियों के एकल खिलाड़ियों को लक्षित करते हैं तो इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। सैम ने उत्तर दिया। क्या इसका मतलब यह नहीं है कि आप सभी का सबसे बड़ा लक्ष्य है? फिलिप ने चिल्लाकर कहा। सैम ने उसकी ओर इस तरह देखा मानो वह कोई मूर्ख हो, इतना स्पष्ट प्रश्न क्यों पूछ रहा हो। सबसे बुरी बात यह है कि सैम यह अनुमान भी नहीं लगा सका कि यह लड़का सचमुच पूछ रहा है या सिर्फ नाटकीय हो रहा है। क्यों तुम मुझे भी निशाना बनाना चाहते हो या क्या? मुझे इतनी बुरी पिटाई की जरूरत नहीं है। उसने तुरंत अपनी आवाज धीमी कर ली। सैम ने उसकी परवाह नहीं की और कहा, मुझे लगता है कि हमारे लिए कार्रवाई का सबसे अच्छा तरीका इंतजार करना है, क्योंकि अगर हम नहीं जाते हैं और अपने लक्ष्य का पता नहीं लगाते हैं तो निश्चित रूप से कुछ लोग होंगे जो जैकपॉट मारने के लिए मेरी तलाश में आएंगे। मैं जो बता सकता हूं, शेष प्रथम रैंक वाले युद्ध कौशल में निकोलस से नीचे हैं, क्योंकि प्रत्येक ड्यूकडम का युवा वंशज उसके द्वारा पस्त था। इसलिए मुझे अत्यधिक संदेह है कि रैंकिंग के अतिरिक्त बोनस के साथ भी कोई पच्चीस हजार अंक पार कर पाएगा। तो मैं सबसे बड़ा लक्ष्य हूं। इसका मतलब यह है कि चतुर लोग आखिरी सप्ताह में परेशानियां मोल लेने के लिए मेरे पास आएंगे, जबकि चालाक लोग एक तरफ रहेंगे क्योंकि हम लड़ेंगे और सब कुछ अपने लिए हासिल करने की कोशिश करेंगे, और सरल दिमाग वाले लोग मुझे ढूंढना चाहेंगे। शुरुआत। इसीलिए मेरा सुझाव है कि हम सक्रिय रूप से उनकी तलाश न करें, इसके बजाय हमें मिशन खत्म करने दें और छिपे हुए कार्ड ढूंढने दें, जबकि हम सिर्फ उन लोगों का ख्याल रखते हैं जो हमारे बाद आते हैं और हम केवल अंतिम सप्ताह में अन्य लोगों के पीछे जाते हैं।
उस समय तक सबसे चालाक और षड्यंत्रकारी बैच भी बाहर आ जाएगा और सबसे सक्षम और सीधे लोगों के पास पहले से ही हमारे लिए लेने के लिए अंकों का एक नाव तैयार होगा। सैम ने जो कहा उस पर फिलिप और जैक विचार करने लगे। यह वास्तव में सच है कि जिन लोगों के पास शुरुआत से ही सबसे अधिक अंक हैं, उन्हें सबसे अधिक लक्षित किया जाएगा। सैम ने जो कहा वह संभव है। निश्चित रूप से आइए इस तरह से करें। पहले तीन सप्ताह हम पूरी तरह से मिशन पर ध्यान केंद्रित करेंगे और अंतिम सप्ताह हम उम्मीदवारों को लक्षित करेंगे। इस बीच हमें बस अपनी सुरक्षा का ध्यान रखना होगा। फिलिप ने सहमति में कहा, जबकि जैक ने भी अनुपालन किया। वॉट अपने भोजन पर गंभीरता से ध्यान दे रहे हैं। उसके बाद उन्होंने शानदार भोजन किया और अपने नए घर वापस जा रहे हैं। लेकिन जैसे ही वे रेस्टोरेंट से बाहर निकले, स्वूश, एक तीर सैम की ओर आया जिसके चारों ओर बिजली की नीली बिजली कड़क रही थी, लेकिन इससे पहले कि तीर उस पर लग पाता, उसकी बाह सुनहरी रोशनी से चमक उठी क्योंकि उसने तीर को पकड़ लिया और उस दिशा की ओर देखा जहां से वह आ रहा था। सैम ने देखा कि सामने वाली इमारत की जिस छत पर तीर चलाया जाना चाहिए था वह खाली थी। हमला विफल होने पर हमलावर भाग गया, लेकिन सैम ने ऐसा नहीं होने दिया। वह हार्बिंगर पर सवार हुआ और हवा की तरह मंडराता हुआ छत पर पहुंच गया। वहां भागे हुए व्यक्ति का कोई निशान नहीं था। कोई भी व्यक्ति कितना भी तेज क्यों न हो, बिना कोई निशान छोड़े गायब हो जाना लगभग असंभव है, जब तक कि उस व्यक्ति के पास सैम के दिव्य आयाम जैसा खजाना न हो। वह इमारत के पीछे गली की ओर गया और आसपास खोजा। इस बीच उसने सावधानी से छाया चूहों को बाहर निकाल दिया और उन्हें क्षेत्र का पता लगाने के लिए कहा। हालांकि उन्होंने उस व्यक्ति को नहीं देखा, यदि वह किसी गुप्त क्षेत्र में छिपा है तो छाया चूहों के पास उसे ढूंढने का बेहतर मौका है। सैम ने सतर्कता से चारों ओर देखा। उन्होंने लोगों के हाव भाव देखे। किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी नहीं है। आसपास के लोग सामान्य व्यवहार कर रहे हैं। वे उत्सुकता से हार्बिंगर को देख रहे हैं, लेकिन बस इतना ही, कोई अन्य अभिव्यक्ति नहीं है। यह क्षेत्र व्यावसायिक क्षेत्र और आंतरिक क्षेत्र के चौराहे के पास है, इसलिए यह काफी उच्च श्रेणी का है। इसलिए भीड़ बहुत कम है। सैम को लगा कि हमलावर बेहद करीब होना चाहिए क्योंकि आसपास के लोगों को सचेत किए बिना इतनी तेजी से भागना मुश्किल है। कुछ सेकंड के बाद सैम ने अपनी आंखें बंद कर लीं और शांत हो गया। उसने आसपास के लोगों पर अच्छी नजर डाली और उसकी नजर एक बूढ़े आदमी पर पड़ी जो बार से बाहर आया और सैम की ओर देखे बिना चला गया। इसने उसका ध्यान खींचा और एक सेकंड के लिए निरीक्षण करने के बाद उसने सुनहरा क्रिसेंट निकाला और बिना किसी बहस या टकराव के बूढ़े व्यक्ति पर निशाना साधते हुए एक तीर मारा। उसने धागा बढ़ाया और आध्यात्मिक ऊर्जा को संघनित करना शुरू कर दिया। बूढ़ा आदमी घबरा गया और भागने ही वाला था। सैम ने आभा छोड़ी जो सीधे बूढ़े आदमी की पीठ पर लगी। तीर की पूंछ की हवा नोक जितनी तेज थी, जैसे उसने पीठ पर कई छिद्रों को फाड़ दिया। सैम आगे बढ़ा और बूढ़े व्यक्ति के हाथ पर पैर रख दिया और उसकी गर्दन को खींचने से पहले उसके चेहरे से नकाब को फाड़ दिया। यह एक युवक है जो दूसरे ड्यूकडोम से है। सैम ने इस आदमी को पहले भी असेंबली में देखा है। वह उस व्यक्ति को घसीटकर वापस रेस्तरां के प्रवेश द्वार पर ले गया। तभी उसने देखा कि फिलिप, जैक और वॉट दो अन्य लोगों को पकड़े हुए हैं।
आपके जाते ही पाँच लोगों ने हम पर घात लगाकर हमला कर दिया, लेकिन वे इन दोनों को यहीं छोड़कर भाग गए। उनके कार्ड में ज़्यादा अंक नहीं हैं, बस तीन से चार हज़ार के आसपास हैं। आइए हम उन्हें अपने स्थान पर वापस ले चलें। बाद में, आधे घंटे बाद, बेसमेंट में सैम और बाकी लोगों के सामने घुटने टेके हुए हैं। यह एक कारण है कि सैम ने इस घर के लिए भुगतान किया, बेसमेंट काम आएगा और विशेष रूप से इस प्रकार की स्थितियों में। कुछ गंभीर समझाने के बाद तीनों ने अपनी बातें बताईं। ये लोग एक टीम से हैं और उनकी टीम में छह सदस्य हैं। दिलचस्प बात यह है कि उनमें से सभी एक ही ड्यूकडम से नहीं हैं। पूरी टीम नीचे के दो रैंकर्स या तीन ड्यूकडोम्स द्वारा बनाई गई थी। सैम आश्चर्यचकित था कि उन्होंने न केवल एक दूसरे के बारे में अधिक जानकारी के बिना एक टीम बनाई, बल्कि उन्होंने किसी तरह उन पर हमला करने की कोशिश की। उसे तब और भी आश्चर्य हुआ जब उसे पता चला कि वह उनका लक्ष्य नहीं है। उनके वास्तविक लक्ष्य फिलिप और जैक हैं। उन्हें किसी तरह पता चला कि सैम को यह पसंद नहीं है जब कोई उसे परेशान करता है और वह बदला लेने के लिए बहुत जिद्दी रहता है, लेकिन उन्होंने यह भी सुना कि वह बहुत मज़बूत है, इसलिए उन्होंने एक योजना बनाई। उनमें से एक सैम पर चुपचाप हमला करेगा, उसे लुभाने के लिए शेष पाँच फिलिप और जैक पर हमला करके अपना अंक ले लेंगे। योजना वास्तव में काफ़ी अच्छी है, सिवाय इसके कि जिस किसी से भी उन्हें खबर मिली, उन्होंने फिलिप और जैक की युद्ध कौशल के बारे में कुछ नहीं कहा, जिससे वे स्थिति को गलत समझ रहे थे। वास्तव में उन्होंने कहा कि यह वास्तव में कुछ छोटी टीमों पर काम करता है और अब वे एक बड़ी मछली पर अपनी किस्मत आजमाना चाहते हैं। सैम इस बात से और भी आश्चर्यचकित है कि इन लोगों ने कुछ छोटी टीमों को हरा दिया। इसका मतलब है कि सुबह के बाद से इन लोगों ने कोई ब्रेक नहीं लिया और न ही समय बर्बाद किया। वे पूरी तरह सक्रिय हैं। अब अपने गलत लक्ष्य चयन के कारण तीनों अब बंदी हैं। तो हम उनके साथ क्या करने जा रहे हैं? हत्या करना मना है ना? जैक ने पूछा। अंक खाली कर दो और उन्हें उनके कार्ड वापस दे दो, लेकिन उन्हें जगह छोड़ने मत दो। मैं उन्हें कैद करने के लिए कुछ संरचनाएँ बिछाऊँगा, बाकी टीम के साथियों को चारा लेने दो और यहाँ आने दो। जैसे ही ये तीनों अलग हो जाते हैं, तीन कार्ड बन जाता है बेकार। आइए देखें कि क्या वे उन्हें लेने के लिए यहाँ आएँगे ताकि वे तीन कार्ड में अंकों तक पहुँच सकें या वे अंकों को यूँ ही जाने देंगे। अगले कुछ दिन सैम और उसके दोस्तों ने आराम में समय बिताया। हालाँकि यह पूर्ण छूट नहीं है, लेकिन उन्होंने अंकों के लिए अन्य उम्मीदवारों के साथ इस पर लड़ाई नहीं की। बाकी उम्मीदवार अधिक से अधिक अंक हासिल करने के लिए मशक्कत कर रहे हैं। पहले सप्ताह में सैम और समूह ने तीन मिशन किए, जो सिटी गार्ड से संबंधित थे और काफ़ी अंक अर्जित किए, जिससे उनके खाते में लगभग पाँच हज़ार अंक जुड़ गए। उन्हें लगा कि मिशन करना वास्तव में अंक अर्जित करने का एक प्रभावी तरीका है, क्योंकि रिटर्न अच्छा है। इसके अलावा, सैम कुछ और भी साजिश रच रहा है, और वह है छिपे हुए कार्डों के बारे में जानकारी हासिल करना। पहले सप्ताह के लिए उसने छाया चूहों को स्वॉर्ड मार्शल का पीछा करने दिया, ताकि वह किसी भी जानकारी का पता लगा सके और प्रयास पूरी तरह से निरर्थक न हो। मार्शल द्वारा छह लोगों को नियुक्त किया गया है, जो कार्ड छिपाने के लिए जिम्मेदार हैं। इस समाचार को अत्यंत गोपनीय रखा गया था और छह लोग वास्तव में नवजात अवस्था के कृषक हैं।
छाया चूहों को बेहद शांत रहना पड़ा और स्तर चार में उनकी हालिया सफलता और मौलिक संलयन की बेहतर महारत के कारण वे अधिक सुरक्षित हैं। चूहों ने जो कुछ इकट्ठा किया, उसमें से निश्चित संख्या में कार्डों के बीच एक निश्चित संख्या में अंक विभाजित किए गए और ये कार्ड निश्चित अंतराल में शहर में छिपे रहेंगे। जब सैम ने अंकों की संख्या सुनी तो वह काफी आश्चर्यचकित हुआ। जाहिर है, एक विशिष्ट कमरे में एक बोर्ड है जहां ये छह लोग इकट्ठा होते हैं और चर्चा करते हैं कि वे उस दिन किस क्षेत्र में इन कार्डों को छिपाने का साहस करेंगे। उस बोर्ड पर विभिन्न छिपने के स्थानों के स्थान भी हैं। लेकिन चूहों को सब कुछ याद रखने में परेशानी होती है और सैम को लगा कि यह एक व्यवहार्य तरीका नहीं है क्योंकि इनमें से बहुत सारे धब्बे होंगे। इसलिए उसने छह छाया चूहों को पूरे दिन उनका पीछा करने दिया और अपने अपने कार्ड छुपाने के बाद वे सैम के पास आए और उसे उस जगह के बारे में सूचित किया। हालांकि इस पूरी चीज के बारे में सैम स्थानों को खोजने से संतुष्ट है, उसे यह भी महसूस हो रहा है कि कुछ गड़बड़ है। मार्शल को एक कमरा, एक चर्चा बैठक और एक बोर्ड पर सभी स्थानों का उल्लेख करने की आवश्यकता नहीं है। जानकारी और कार्ड सीधे छह सदस्यों को दिए जा सकते हैं और वे अपना काम विवेकपूर्वक कर सकते हैं। लेकिन ऐसा लगता है कि मार्शल ने जानबूझकर उम्मीदवारों को मौका देने के लिए यह विकल्प चुना है। खुफिया जानकारी खोजने का एक तरीका प्रदान किया। आखिरकार वे छह लोग उस बैठक के अलावा उस स्थान पर नहीं रहते हैं और यदि कोई एक व्यक्ति वह स्थान ढूंढ लेता है तो वह जैकपॉट जीत सकता है। छाया चूहों को मार्शल का अनुसरण करके अपनी भागीदारी को सटीक रूप से जोड़ने में एक सप्ताह का समय लगा क्योंकि मार्शल नवजात चरण से परे एक साधना चरण में है और वे छाया चूहों की उपस्थिति को महसूस कर सकते हैं, भले ही वे इसे देख न सकें। इसलिए सैम ने उन्हें बार बार हिदायत दी कि वे बहुत करीब न आएं, जिससे उन्हें थोड़ा समय लग गया। लेकिन नवजात चरण के छह लोगों के लिए वह छाया चूहों का खेल का मैदान था और उन्होंने दो दिनों की पूंछ के बाद अपनी दिनचर्या की पुष्टि की। अब सैम बाकी उम्मीदवारों से बिना किसी लड़ाई के अंक हासिल कर सकता है। लेकिन छिपने की जगहें बिल्कुल भी परेशानी से रहित नहीं हैं। उनमें से कुछ एक अमीर व्यक्ति के निजी कक्ष के अंदर संग्रहित हैं। उनमें से कुछ को सिटी गार्ड स्टेशन के प्रमुख के हाथों में रखा गया है। इसलिए इस प्रयास का उपहास नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन कम से कम उन्हें कार्ड और अंक न मिलने के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा सैम ने देखा कि जिन तीन लोगों को उसने तहखाने में बंद किया था, उन्हें उनके साथियों ने कम से कम अस्थायी रूप से छोड़ दिया था। कोई भी उनके बचाव में नहीं आया। अब जबकि अंक संचयन के उनके तरीके कवर हो गए हैं, सैम कुछ अन्य मामलों में भी शामिल हो गए हैं और उनमें से एक प्रकाश तत्व पर उनका शोध है। वो काफी समय से ये कोशिश कर रहे थे। वह विभिन्न किरणों को सामान्य प्रकाश से अलग करने का प्रयास कर रहा है ताकि वह प्रकाश के विभिन्न तत्वों का उपयोग अपने व्यक्तिगत उपयोग के लिए कर सके। भले ही वह अभी तक उनका उपयोग हमले के उद्देश्य से नहीं कर सकता है, लेकिन वह कम से कम ट्रैकिंग, पता लगाने और अन्य सहायक कार्यों के लिए इसका उपयोग कर सकता है।
तरंग दैर्ध्य को समायोजित करके दृश्य स्पेक्ट्रम के सभी रंगों में प्रकाश की किरण को मोड़ने में सक्षम हो गया। लेकिन उन्होंने दृश्यमान स्पेक्ट्रम के ऊपर या उससे परे तरंग दैर्ध्य को नहीं बदला। वह विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम तक पहुँचने के लिए अपने प्रकाश तत्व का उपयोग कर रहा है और यदि वह तरंग दैर्ध्य को ठीक से नियंत्रित कर सकता है तो उसके पास एक इमारत जितनी ऊँची विशाल रेडियो तरंगें और एक्सरे जैसी मिनट तरंग दैर्ध्य की बहुत छोटी तरंगें हो सकती हैं, जो उसे देखने में मदद कर सकती हैं और गामा किरणें, जिनका उपयोग सभ्य क्षति का लेजर बनाने के लिए किया जा सकता है। हालाँकि गामा किरणें क्षयकारी विद्युत चुंबकीय विकिरण से प्राप्त विद्युत चुंबकीय विकिरण हैं, यह स्वाभाविक रूप से स्पेक्ट्रम का एक हिस्सा है और सबसे स्पष्ट अंतर तरंग दैर्ध्य है। तो सैम साधारण प्रकाश को रेडियो सक्रिय प्रकाश में बदलने का प्रयास कर रहा है। अपने पिछले जीवन में वह उस टीम का हिस्सा थे जिसने गामा लेजर बनाया था और उस टीम के मुख्य लोगों में से एक थे। यह कहना सुरक्षित है कि यदि वह मौजूद नहीं होता तो लेजर उस समय पूरा नहीं हो पाता। और विडंबना यह है कि लेजर का निर्माण सरकार द्वारा वित्त पोषित वैज्ञानिकों के एक समूह द्वारा नहीं किया गया था, बल्कि इसे समाज के अंधेरे पक्ष द्वारा बनाया गया था। विशेष रूप से सैम 18 वर्ष की आयु तक जिस संगठन से जुड़ा था। उन्हें अभी भी गामा किरण वर्णक्रमीय रेखा के चौड़ीकरण पर होने वाले सामूहिक उत्तेजित उत्सर्जन के लिए गुंजयमान उत्तेजित परमाणु राज्यों की पर्याप्त सांद्रता प्राप्त करने के लिए उनके प्रयोगों की प्रक्रिया याद है। गामा किरणों को लेजर का रूप देने के लिए किए गए हर प्रयोग की याद थी। जैसा कि समाज के प्रकाश पक्ष में भौतिक विज्ञानी अनुसंधान सफलताओं के लिए इसका उपयोग करने की कोशिश कर रहे हैं, सरकारें शस्त्रागार में एक शक्तिशाली हथियार शामिल करने के लिए अंधेरे पक्ष जिसने इसे बनाया है, उसके केवल दो इरादे हैं, एक व्यवसाय और दूसरा शक्ति जो वे प्राप्त किया। सैम मदद नहीं कर सका लेकिन उदासीन महसूस कर रहा था। जैसे जैसे उन्होंने अभ्यास किया, उन्होंने इसके उपयोग के बारे में सोचा और अंततः उनके विचार अपने पिछले जीवन पर रुक गए। कुछ देर के लिए प्रैक्टिस बंद कर दी और टावर में चले गए। वह अचानक बांसुरी बजाना चाहता था। अपने पिछले जीवन में यदि शिक्षाविदों और सृजन ने हत्याओं और लड़ाइयों से विराम लिया है, यदि उसके बाद भी वह भावनात्मक रूप से बोझिल थे, तो संगीत ही एकमात्र ऐसी चीज है जिसने उनकी आत्मा को तर्क और संतुलन खोने से बचाया। उसे अचानक बांसुरी बजाने की इच्छा हुई जो उसके पास नहीं थी, इसलिए वह बांसुरी बनाने के लिए टावर में चला गया। लेकिन इसमें कुछ समय लगने वाला है। उसने पूरा दिन टावर में बिताया और रात में वह अपनी बांसुरी के साथ वापस आ गया। इसे केवल कुछ अंतिम रूप दिया जाना बाकी है। बांसुरी बाहरी भाग के लिए ग्रे उल्कापिंड रेत और सिल्वर उल्कापिंड रेत के मिश्रण से बनी है और जटिल आंतरिक संरचना केवल सिल्वर रेत से बनी है। वह बांसुरी का परीक्षण कर रहा है और वे उसके इच्छित स्वर के अनुसार मरम्मत कर रहे हैं। रात हो चुकी थी और बाकी लोग वापस आ गए। उसने वॉट को आराम करने और शहर में मौजमस्ती करने के लिए बड़ी मात्रा में स्पिरिट स्टोन दिए। एक तरह से शाही राजधानी में भी परीक्षा वास्तव में सबसे कठिन होती है। यह वह चरण भी है जहाँ उसके पास बहुत सारा समय होता है। फाल्कन क्लिफ शहर के बाद से वाट या तो जाँच, लड़ाई और प्रशिक्षण में व्यस्त रहे हैं।
अब जब उसके पास बहुत समय था तो उसने वॉट से केवल एक ही काम करने को कहा। एक बार युवा मास्टर बने। उन सभी ने एक साथ खाना खाया, लेकिन इसी समय कोई मिलने आया और सैम, एक युवक जो सुंदर और महँगी पोशाक पहनता है। एक नज़र और सैम कह सकता है कि यह एक दर्जी कारीगर द्वारा बनाया गया था और वहाँ एक बैज दिखा रहा है कि वह आदमी एक छद्म रैंक माइनस चार हथियार कारीगर है। लेकिन जिस चीज ने सैम का ध्यान सबसे ज्यादा खींचा वह है उसका चेहरा। उसने इस आदमी को शाही राजधानी की पहली टीम में राजकुमार के ठीक पीछे देखा। शाही राजधानी का दूसरा रैंकर। वह आदमी अंदर आया और बोलने से पहले बेपरवाह होकर बैठ गया। आपको सैम होना चाहिए। सैम कुछ नहीं बोला, उसने बस उसी शांत और निर्लिप्त भाव से उस आदमी को देखा। मैं पैट्रिक हूँ, इंपीरियल कैपिटल आर्टिसन टावर के टावर प्रमुख का बेटा। मैं यहाँ आपके साथ एक समझौते पर चर्चा करने आया हूँ। सैम ने फिर भी उत्तर नहीं दिया। मैंने सुना है कि पार्क की योजनाएँ जो वर्तमान में आपके नाम पर हैं, आपके पास हैं, इसलिए मैं उन्हें खरीदना चाहता हूँ। वह रुका और एक स्थानिक अंगूठी निकालकर मेज पर रख दी। यहाँ इस अंगूठी में पचास मिलियन हैं, मुझे आपके द्वारा उपयोग की गई सभी संरचनाएँ, शिलालेख चाहिए। सैम ने अंगूठी की ओर देखा और उस आदमी की ओर देखा। बेहतर होगा कि आप अभी चले जाएँ। आप नियमों के संरक्षण में हो सकते हैं, लेकिन आपके लोग नहीं हैं। यही एकमात्र क्षण है जब फिलिप और बाकियों ने प्रतिक्रिया व्यक्त की। उन्हें इस स्थान पर किसी के आने का आभास नहीं हुआ, क्योंकि इस स्थान को घेरने वाला हर दूसरा व्यक्ति प्रारंभिक चरण में एक सामान्य महान जादूगर के संवेदी क्षेत्र से बाहर है, लेकिन सैम अपने वर्तमान स्तर के लिए अत्यधिक उच्च मानसिक शक्ति के कारण उन्हें महसूस कर सकता है। पैट्रिक ने अब अपना ठंडा और अहंकारी स्वभाव खो दिया। जैसे ही वह जवाब देने वाला था, उसने अपना हाथ उठाया और हिलाया। बाह का सिरा पानी से संघनित हो गया था और अत्यधिक संघनित हवा से पानी को गोली की तरह मारा गया था। वह खिड़की से होता हुआ आँगन की दीवार की ओर चला गया। इसने दीवार को तोड़ दिया और कुछ मीटर दूर उसके पीछे खड़े एक व्यक्ति को टक्कर मार दी। वह आदमी बेहोश पड़ा रहा। अगली बार यह एक जीवन होगा। पैट्रिक तुरंत सतर्क हो गया और बाहर चला गया। हमें उसका कार्ड लेना चाहिए था, फिलिप ने बगल से कहा। अब परेशान क्यों हो? उसे हमारे लिए कुछ और अंक इकट्ठा करने दीजिए। पैट्रिक के जाने के बाद सैम वहीं चुपचाप बैठकर कुछ सोच रहा था। फिलिप और जैक ने उसकी अभिव्यक्ति देखकर उसकी ओर देखा। मुझे आप लोगों से कुछ कहना है, सैम ने आखिरकार एक घंटे के बाद कहा। बाकी तीन लोग उसकी ओर देखते रहे, उसके पूरा होने का इंतजार करते रहे। मैं आप लोगों की कल्पना से भी बड़ा लक्ष्य बनने जा रहा हूं। आपका क्या मतलब है? फिलिप ने पूछा। इसका उस आदमी की यात्रा से कुछ लेना देना है। पार्क के बारे में? हाँ, लेकिन यह एक समस्या कैसे है? मुझे लगता है कि आप इस बारे में बहुत ज्यादा सोच रहे हैं, सैम। भले ही वे आपके डिजाइन नहीं पा सकें, फिर भी वे निर्माण और शिलालेख टावरों की मदद का उपयोग कर सकते हैं। वे अभी भी इसका पता लगा सकते हैं।
मुझे लगता है कि यही कारण है कि वे ऐसा करते हैं, डिजाइनों के लिए इतनी कम कीमत रखी गई, फिलिप ने कहा। यह इतना आसान नहीं है। क्या आपको लगता है कि मैं उस परियोजना का मुख्य हिस्सा खुले में छोड़ दूँगा जो मुझे लंबे समय में सैकड़ों अरबों डॉलर कमा सकती है? क्या आप सचमुच सोचते हैं, यदि वे चीज़ों को इतनी आसानी से समझ सकें तो वे आकर मुझसे पूछेंगे? क्या आपको लगता है कि यदि वे इसे बनाने में सक्षम हैं तो वे वास्तव में इसे बनाने के लिए पार्क शुरू करने के बाद पूरे छह महीने तक इंतजार करेंगे? आपका क्या मतलब है? जहाँ तक मैं समझ सकता हूँ, उन्होंने पहले ही एक पार्क बनाने की कोशिश की थी, लेकिन वे उससे समान स्तर का विस्मय हासिल करने में असफल रहे। ऐसा क्यों होगा? क्या यह सिर्फ कुछ परीक्षण और चुनौतियाँ नहीं जोड़ रहा है? कोई अपराध नहीं, आपका विचार अच्छा है, लेकिन अगर पर्याप्त मानव शक्ति और दिमाग है तो मुझे लगता है कि वे इसे दोहरा सकते हैं। यही आप गलत हैं, फिलिप। वे एक पार्क बना सकते हैं, मैं इससे इनकार नहीं करता, लेकिन वे उसकी नकल बनाने में सक्षम नहीं हैं, क्योंकि उस पार्क में लोग जो देख सकते हैं उससे कहीं अधिक है। मैं एक निर्माता हूं फिलिप, मैं दूसरों को अपनी रचना इतनी आसानी से दोहराने नहीं दूँगा। मेरा डिजाइन ही पार्क को आकर्षण और आकर्षण प्रदान करता है। यदि वे इसे दोहरा नहीं सकते हैं तो मानक पूरे नहीं होंगे और जो लोग पहले ही पार्क की भव्यता देख चुके हैं वे एक घटिया चीज से संतुष्ट नहीं हो पाएँगे। सीधे शब्दों में कहें तो अगर वे मेरे पार्क की नकल नहीं कर सकते तो यह काफी अच्छा नहीं होगा, लेकिन अगर वे ऐसा करते हैं तो वे इसे खुद ही नष्ट कर देंगे। मैंने जो पार्क बनाया है वह पूरी तरह से एक अस्थिर संरचना है जिसके तहत एक ऐसी संरचना रखी गई है जो इसे स्थिर करती है। यह कुछ ऐसा है जो तीन टावर प्रमुखों को नहीं पता था, इसलिए राजधानी में इन लोगों को जो जानकारी मिली वह अधूरी है। यदि वे एक सफल पार्क चाहते हैं तो वे मेरा डिजाइन और सहायता चाहते हैं। यदि वे ऐसा नहीं करेंगे तो यह ध्वस्त हो जाएगा। जैक और फिलिप स्तब्ध रह गए। उन्होंने नहीं सोचा था कि सैम इतनी गंभीर तैयारी करेगा, सिर्फ इसलिए कि वह दूसरों को इसका इस्तेमाल करने से रोक सके। केवल वॉट को आश्चर्य नहीं हुआ, उसका पहले से ही दिमाग खराब हो गया था कि सैम कुछ भी कर सकता है। सैम ने आश्चर्यचकित भावों को देखा और समाचार आने का इंतजार करने लगा। उस संक्षिप्त चुप्पी के बाद जैक ने पूछा, क्या यह आसान नहीं होगा अगर वे आपके साथ एक सौदा कर लें? बिल्कुल पहले टावर प्रमुखों की तरह। यदि यह इतना ही आसान होता। जैक, मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। एक राजा था जो अपनी पत्नी से इतना प्यार करता था कि उसके लिए कुछ भी कर सकता था। वह उसे अपने राज्य, अपने बच्चों और अन्य सभी पत्नियों से अधिक प्यार करता था। स्वास्थ्य समस्याओं के कारण उनकी पत्नी की मृत्यु उनसे पहले हो गई और वह चाहते थे कि पूरी दुनिया उनकी मृत्यु के बाद भी उन्हें याद रखे, इसलिए उन्होंने राज्य के सबसे महान कारीगरों को काम पर रखा और उनसे उनकी कब्र के रूप में सबसे सफेद पत्थरों से एक स्मारक बनवाया। वह परिणाम से मंत्रमुग्ध था। यह स्मारक अपनी तरह का सर्वश्रेष्ठ था। बहुत सी चीजें इसकी सुंदरता का मुकाबला नहीं कर सकती। उन्होंने कारीगरों और इसके लिए काम करने वाले हजारों श्रमिकों को भूमि, धन, उपाधियां, प्रशंसाएँ दी, लेकिन बाद में उनके मन में विचार आया, क्या होगा यदि सबसे बड़ा स्मारक जो उन्होंने अपनी मृत पत्नी के लिए उपहार में दिया था उससे भी आगे निकल जाए? क्या होगा अगर उसकी पत्नी का स्मृति चिन्ह हमेशा के लिए सर्वश्रेष्ठ नहीं रहेगा?
सैम ने रुककर उन तीनों की ओर देखा जो उत्सुक थे और धीरे से कहा, वह ऐसा परिणाम नहीं चाहता है, इसलिए उसने कारीगरों और श्रमिकों का नरसंहार किया, उन लोगों की हत्या की जो संभवतः उससे कहीं बेहतर स्मारक बना सकते थे। तीनों हैरान रह गए। सैम ने जारी रखा, मानव मन ऐसा ही था, वहाँ एक तूफ़ान चल रहा है। जो लोग इस परियोजना को अपने हाथ में लेना चाहते हैं, वे नहीं चाहते कि इसके समान कोई और चीज़ उभर कर सामने आए। वह पैट्रिक यहाँ खरीदने के लिए नहीं आया था, वह था प्रतिक्रिया देखने के लिए यहाँ। क्या आपको लगता है राजधानी के बड़े लोग, जिन्हें खाद्य श्रृंखला में शीर्ष पर माना जाता है, किसी किशोर के साथ साझेदारी करेंगे? यदि मेरा अनुमान सही है तो चार टावर प्रमुखों और यहाँ तक कि शाही परिवार से भी कोई हो सकता है, पहले से ही इस पर अपनी नजरें गड़ाए हुए हैं और वे चाहते हैं कि यह केवल उनके हाथों में रहे। उनके लिए एक ऐसे व्यक्ति को आज़ाद करना असंभव है जो उनके सिस्टम की सभी खामियों को जानता हो। क्या आप निश्चित हैं? शाही परिवार? तब वे तुम्हें मार सकते हैं और यह खत्म हो जाएगा, भले ही आप सक्षम हो। यदि पूरे साम्राज्य ने आपको पकड़ लिया है तो आप विरोध नहीं कर पाएँगे। फिलिप ने असमंजस में कहा। सैम बस मुस्कुराया और अपना सिर हिलाया। मैं इसे स्पष्ट नहीं कर सकता, लेकिन वे मुझे मार नहीं सकते। वैसे भी क्या आपको लगता है कि शाही परिवार सैकड़ों अरबों डॉलर गवा देगा? अगर मुझे अकेला छोड़ दिया जाए और प्रत्येक ड्यूकडॉम में और आसपास के इलाकों में भी एक पार्क शुरू किया जाए शाही राजधानी, दो दशकों में मैं शाही परिवार से भी अधिक अमीर हो जाऊँगा। क्या आपको लगता है वे इसे ऐसे ही छोड़ देंगे? यदि मेरा अनुमान गलत नहीं है तो पैट्रिक अब तक अपने पिता को रिपोर्ट कर रहा होगा। वैसे भी आपको बस इतना जानना है कि आपको अगले तीन सप्ताह तक सावधान रहना होगा। प्रतियोगिता की आड़ में वे सभी प्रकार के तरीकों का उपयोग करेंगे। यही एक कारण है कि मैंने आप लोगों से अतिरिक्त कार्ड खरीदने के लिए कहा। जब आप बाहर जाएँ तो अपना मूल कार्ड अपने साथ न ले जाएँ। कल से हम कोई मिशन नहीं लेंगे, हम छिपे हुए कार्डों पर ध्यान केंद्रित करेंगे। मैं आपको स्थान बताऊँगा और आप कार्ड पुनः प्राप्त कर लेंगे। यदि वे किसी के हाथ में नहीं हैं तो हमें ऐसा करने की भी आवश्यकता नहीं है। मेरे पास उन्हें आसानी से प्राप्त करने का एक तरीका है। लेकिन याद रखें, आपको सभी उम्मीदवारों, उनके अधीनस्थों, भाड़े के ठगों, हत्यारों, चार टावरों के लोगों, हनी ट्रैप द्वारा निशाना बनाया जाएगा। यहाँ तक कि शहर के गार्ड भी आपको कठिन समय देंगे। यह सचमुच एक दुःस्वप्न होने वाला है। आपको दक्षिणी तारे में पिछली बार की तुलना में सैकड़ों गुना अधिक उत्पीड़न का अनुभव होगा। तुम्हें मारा तो नहीं जा सकता, लेकिन तुम्हें मानसिक रूप से प्रताड़ित किया जाएगा। यदि आप कोई मिशन लेते हैं तो कोई उसे चुरा लेगा। आप उम्मीदवारों के समूहों द्वारा लक्षित होंगे। आप चार व्यवसायों और शाही परिवार का वास्तविक प्रभाव पूरी तरह से देखेंगे। सीधे शब्दों में कहें तो हम पूरे शहर के खिलाफ हैं। जैसे ही उसने यह कहा, उसने फिलिप को अपना सिर नीचे झुकाते हुए देखा। मैं तुम्हारे जैसे लड़के का दोस्त क्यों हूँ? सैम की ओर इशारा करते हुए फिलिप चिल्लाया। सैम ने भौंह उठाकर कहा, मैं वह नहीं हूँ जो बेशर्मी से आपसे चिपकी रही और आपके घर में बेशर्मी से कई दिनों तक रुकी रही। ठीक है ठीक है, गंदे कपड़े बाहर मत लाओ। अब आपकी क्या योजना है?
ज्यादा कुछ नहीं, पहली बात लक्ष्यों पर ध्यान देना है। मुझे यह जानना होगा कि मुख्य भूमिकाएं कौन हैं जो हमें लक्षित कर रही हैं। फिर हम कुछ सावधानियां बरत सकते हैं, अपने कार्ड मेरे पास छोड़ सकते हैं और उन स्थानों पर जा सकते हैं जो मैं आपको हर सुबह देता हूं। यदि संभव हो तो साथ रहें, भले ही वे हमें निशाना बनाएंगे। धीरे धीरे हम पर दबाव बढ़ेगा, इसलिए हम धीरे धीरे भी स्थिति से अभ्यस्त हो सकते हैं। हमेशा अपने सभी पांच कार्ड फील्ड में ले जाएं। यदि आप संकट में हैं तो सबसे कम अंक वाला अपना कार्ड बाहर फेंक दें और चले जाएं। हमें सिस्टम को धन्यवाद देना चाहिए कि किसी व्यक्ति के पास कितने कार्ड हैं, इसकी जानकारी प्राप्त करने का कोई संभव तरीका नहीं है। इसलिए उन्हें जीवन रेखा के रूप में उपयोग करें। यदि आप किसी लड़ाई में हैं तो जितनी तेजी से आप कर सकते हैं प्रतिद्वंद्वी को बाहर निकालें या जितनी तेजी से आप प्रतिद्वंद्वी से आगे निकल सकें उसे बाहर निकालें। भागने की कोशिश करें, बस कई विरोधियों के साथ लड़ाई में न उतरें, भले ही आपकी जीत सुनिश्चित हो। हम उन्हें अभी क्यों नहीं ले लेते? हम पहला कदम क्यों नहीं उठाते? जैक ने पूछा। तब हम एक ही समय में सभी दुश्मनों से घिरे होंगे। अगर उन्हें जरा भी खतरे की भनक लगी तो पूरा गिरोह हमें बर्बाद कर देगा। यह अच्छी बात है कि हम इस प्रतियोगिता में हैं, अन्यथा जिस दिन हम राजधानी में प्रवेश करते मैं पकड़ लिया जाता। अब यह प्रतियोगिता नियम ही एकमात्र ऐसी चीज है जो हमें और उन्हें एक ही समय में रोके रखती है। मानसिक रूप से तैयार रहें क्योंकि यह काफी थका देने वाला होगा। रुको, अगर हम कार्ड इकट्ठा करने जा रहे हैं तो आप क्या करेंगे? क्या आप यहाँ ऐसे ही रुके रहेंगे? फिलिप ने पीछे से पूछा। नहीं, मैं घर की रखवाली करने जा रहा हूँ। कुछ लोग यहाँ चोरी छिपे घुसने या जाल बिछाने के लिए आएंगे। अगर मैं चला गया तो यह हमारे लिए सबसे खतरनाक जगह बन जाएगी। हम अब इस जगह से बाहर नहीं जा सकते अगर हम ऐसा करते हैं, इसलिए हम उम्मीदवारों के लिए उस संपत्ति को छोड़कर दूसरा आवास नहीं पा सकेंगे जो नरक से कम नहीं है। और मुझे थोड़ा हार्डवेयर मोड में जाना होगा क्योंकि हम एक शहर में लड़ रहे हैं। मैं आपको शहरी युद्ध का अपना संस्करण दिखाऊंगा। कल से आप लोग मेरे साथ एक विशेष स्थान पर प्रशिक्षण लेंगे। प्रतियोगिता समाप्त होने से पहले आखिरी सप्ताह में हम उस पूरे तूफान को निगल लेंगे जो हम पर आने वाला है। तब तक बस सहते रहो। उसी क्षण कारीगर टावर की सबसे ऊपरी मंजिल में पैट्रिक ने टावर प्रमुख को सब कुछ बताया और वह गहरे विचार में पड़ गया। क्या आप निश्चित हैं? उसने बिना किसी स्पष्ट अभिव्यक्ति के सीधे तौर पर उन्हें जान से मारने की धमकी दी है। हाँ पिताजी, वह बच्चा बहुत घमंडी है। इसके लिए उस आदमी ने कोई जवाब नहीं दिया और सिर्फ बुदबुदाया। वह आदमी दिलचस्प है, वह इतना शांत कैसे हो सकता है जब उसके काम और विशेषज्ञ विचार और डिजाइन को इतना कम महत्व दिया जाता था। एक सामान्य युवा व्यक्ति ने मेज पलट दी होती और पैट्रिक की गांड पर लात मारी होती। उसकी आवाज इतनी धीमी थी कि पैट्रिक को साफ सुनाई नहीं दिया। पिताजी, वह आदमी बहुत अहंकारी है। उसने प्रस्ताव को अस्वीकार करने की हिम्मत कैसे की? हम सीधे उस पर हमला क्यों नहीं करते? पाक। पैट्रिक के चेहरे पर एक करारा तमाचा पड़ा और टावर प्रमुख ने अपने तड़पते बेटे से कहा, एक रैंक तीन गठन और शिलालेख मास्टर के बराबर है जो केवल उसकी खेती तक ही सीमित था और दो अन्य कारीगर शिल्पों में रैंक तीन। फिर भी आपको यह कहने का साहस है कि वह अहंकारी है? यदि किसी को अहंकारी होने का अधिकार है तो वह वही है।
याद रखें, पैट्रिक, आप किसी व्यक्ति से नफरत कर सकते हैं, लेकिन यदि आप किसी व्यक्ति को देखते हैं तो आपको उसकी क्षमताओं का सम्मान करना होगा। आपके पास जो कुछ भी है, वह आपको मेरे, आपके पिता के कारण दिया गया है, जो छठे दर्जे के कारीगर हैं, लेकिन उन्होंने इसे शुरू से कमाया है। उन्होंने अकेले ही अपनी क्षमताओं से ये सब हासिल किया। आप मुझसे पूछते हैं, हम उस पर हमला क्यों नहीं करते, क्योंकि वह आपकी तरह मूर्ख नहीं है, वह एक वास्तविक प्रतिभाशाली है। एक बार जब हम जबरदस्ती करेंगे तो वह सतर्क हो जाएगा और वह इस साम्राज्य को छोड़ देगा। अपनी क्षमताओं के साथ वह वापस आएगा और एक खेत में खरपतवार लेने की तरह हमारी जान ले लेगा। याद रखें, हमें न केवल उसके डिजाइनों की जरूरत है, बल्कि हमें यह भी सुनिश्चित करना चाहिए कि उन्हें प्राप्त करने के बाद वह हमारे खिलाफ जवाबी कार्रवाई नहीं कर पाएगा। उसे कम से कम असहाय और निराश तो होना ही होगा, भले ही उसे मारना असंभव हो, लेकिन उसे भावनात्मक और मानसिक रूप से मरना ही होगा। आवेग में आकर इस योजना को बर्बाद मत करो, अन्यथा मैं भी तुम्हें नाथन से नहीं बचा सकता। जब पिता अपने बेटे को व्याख्यान दे रहे थे तो उन्होंने ध्यान नहीं दिया कि एक छोटा सा चूहा कमरे के अंतिम कोने में छाया में छिपा हुआ सब कुछ सुन रहा था। अगले सप्ताह में फिलिप और जैक ने वास्तव में देखा कि सैम का क्या मतलब था। उनका पीछा किया जा रहा था, घात लगाकर हमला किया जा रहा था, कई परिस्थितियों में उनकी संख्या कम थी। उम्मीदवारों और उम्मीदवारों द्वारा काम पर रखे गए लोगों ने हालांकि उन्हें बहुत अधिक नुकसान नहीं पहुंचाया, फिर भी उन्होंने उन्हें कमजोर करना शुरू कर दिया। इसके अलावा घर पर हमले भी बढ़ गए। कई लोगों ने घर में घुसने की कोशिश की, तीरों से वार करते हुए अंदर फंसे तीन लोग भी घबरा गए। इसके बीच में सैम ने उन्हें शरीर को मजबूत बनाने वाले मैनुअल दिए। सैम, मैंने दो कार्ड खो दिए हैं। लानत है, मैंने कभी नहीं सोचा था कि इससे निपटना इतना कठिन होगा। वे सभी मूर्ख मुझ पर गिरोह बना रहे हैं, काश मुझे एक पर एक कार्ड हासिल करने का मौका मिलता। घर आते ही फिलिप रोने लगा, जबकि वॉट शरीर को मजबूत बनाने में लगा हुआ था और सैम टावर के अंदर व्यस्त था। जैक भी हाफता हुआ घर में दौड़ता हुआ आया। वह पूरी तरह से निस्तेज है। उसके कपड़े लगभग फट चुके हैं। उसका पीछा कर रहे लोगों का झुंड उसे घर में सुरक्षित प्रवेश करते देख जैसे ही वहां से भाग गया। घर उनके लिए अभिशाप था क्योंकि सैम ने अंदर कुछ गंभीर जाल बिछा दिए थे। सबसे पहले उनमें से कुछ ने प्रवेश किया, लेकिन जैसे ही वे अंदर आए, संरचना ने उन पर दबाव बढ़ा दिया जिससे उनके लिए आगे बढ़ना मुश्किल हो गया। इससे वे आसान लक्ष्य बन गए। वास्तव में यहाँ तक कि फिलिप और जैक को भी इस निर्माण में कठिन समय का सामना करना पड़ रहा है। एकमात्र चीज जो उनकी मदद कर रही है वह है शरीर की खेती। जब उन्होंने इनका अभ्यास करना शुरू किया तो वे उस दबाव का विरोध करने में सक्षम हो गए जो गठन उन पर डाल रहा है। जो लोग अंदर घुसे थे उनके साथ भी यही हुआ। लेकिन सैम ने यह सुनिश्चित किया कि वे किसी को न मारें, चाहे वे उम्मीदवार हों या नहीं। लेकिन मामला जितना कठिन हो, उन्होंने कई अंक हासिल किए। सैम ने उन्हें छिपने के जो स्थान दिए थे वे बिल्कुल सही हैं और जबकि वे प्रतिदिन कम से कम एक कार्ड हासिल करते हैं, सैम किसी तरह घर से बाहर निकले बिना एक दिन में कम से कम तीन कार्ड इकट्ठा करने में कामयाब रहे।
जो लोग उन्हें परेशान कर रहे हैं, वे इस बात पर ध्यान नहीं दे पाए। यदि उन्हें पता है कि वे छिपे हुए कार्ड ढूंढ सकते हैं तो उम्मीदवारों को उस मिशन या सामान की भी परवाह नहीं होगी जो बड़े शॉट्स ने उन्हें सौंपा है। वे घर तक पहुँचने और जानकारी हासिल करने के लिए अपना सब कुछ जोखिम में डाल देंगे। इस बीच सैम पूरे सप्ताह टॉवर के अंदर बहुत व्यस्त है। उसे प्रकाश तत्व की तरंग दैर्ध्य को ठीक से नियंत्रित करने का एक तरीका खोजने की जरूरत है और उसे कुछ खेलने की चीजें बनानी होंगी। वह पिछले सप्ताह से बहुत व्यस्त है और अंततः उसने पहला आइटम बना लिया है। इसलिए उन्होंने एक ब्रेक लेने का फैसला किया और बाहर आ गए। रात हो चुकी थी और उसने बाहर टहलने का फैसला किया। वह फिलिप और जैक की तरह पकड़े जाने से उतना नहीं डरता। उसके पास हरबिंगर है और उसकी गति ऐसी चीज है जिसके बारे में उन्हें चिंता करनी होगी। उसने पास के जंगल में एक चक्कर लगाने का फैसला किया ताकि वह हर चीज से छुट्टी ले सके और आराम महसूस कर सके। उसने बाकियों से भी यही बात कही और यात्रा पर निकल गया। आधे घंटे के बाद सैम अब शहर के बाहर पास के जंगल में तैर रहा है। उसे एक खुली जगह मिली जहाँ से उसे साफ आसमान दिखाई दे रहा था। वह नीचे आया और जमीन पर खड़ा हो गया, अपने चेहरे पर ठंडी और ताज़ा हवा महसूस कर रहा था। शांति से उसे ताजगी महसूस हुई। जब से वह इस दुनिया में आया, वह लगातार भागदौड़ में लगा रहा। वह Lava Rock Village, Star Wood City, Falcon Cliff, Blue Flame और अब ओरियन की इंपीरियल कैपिटल से गए। वह निरंतर भ्रमणशील एवं कार्यशील थे। हालाँकि वह अब बहुत बड़ी और सबसे खराब स्थिति में है और वह दुश्मनों के सबसे बड़े तूफान का सामना करने वाला था। तूफान से पहले की यह शांति अभी भी एक बहुत अच्छा एहसास है। उसका थका हुआ दिल थोड़ा शांत हो गया है। वह पास में एक विशाल चट्टान पर बैठ गया और उन सभी चीजों को याद करने लगा जिनसे वह दोनों जन्मों में गुजरा था। उसे वे सभी बातें याद थीं जिनका उसने अनुभव किया था। उसकी आँखें विषाद और विषाद से भरी थीं। चाहे यह दुनिया कितनी भी महान क्यों न हो, फिर भी वह पिछले जन्म से चुक गया। उसने बांसुरी निकाली जिसमें चांदी जैसी चमक के साथ चाँद की धुंधली रोशनी प्रतिबिंबित हो रही थी। वह आँखें बंद करके बांसुरी बजाने लगा। धीरे धीरे संगीत हवा के साथ उड़ गया। उसे अपना पिछला जीवन याद आ गया। उनका दयनीय बचपन, तथाकथित दत्तक माता पिता द्वारा उसकी आत्मा को पीड़ा देने वाली यातना और दुर्व्यवहार, सबसे सम्मानित पेशे अपने शिक्षक द्वारा धोखा दिया जाना, सबसे खतरनाक और सबसे काले संगठनों को बेचा जा रहा है, एक हत्यारा, एक भयानक काटने वाला बनने के लिए प्रशिक्षित, उनके सबसे भरोसेमंद वरिष्ठ और उनकी मृत्यु, उनकी दुनिया हिला देने वाली लड़ाई, उनका सबसे प्रिय व्यक्ति और उनकी मृत्यु स्टेला, मानव सरकारों का विश्वासघात और अस्वीकृति, उसका बदला। बांसुरी की फीकी धुन भावनाओं की अधिकता थी। उनका संगीत उनकी उदासी से लेकर उनकी हिंसा और अंत में निराशा और अंत में मृत्यु तक चला गया। उन्होंने पूरे जीवन को फिर से अनुभव करना शुरू किया और आखिरकार जब उन्होंने इस दुनिया में प्रवेश किया, दूसरा मौका, ऐसा मौका जिसका आना लगभग नामुमकिन है।
एक ऐसा मौका जो केवल मिल सकता है, लेकिन कभी खोजा नहीं जा सकता। जैसे ही उसने खुद को इन भावनाओं में बहने दिया, वह सारे परिवेश को भूल गया। लेकिन एक विस्फोटक आवाज से उसकी शांति भंग हो गई, जिसने उसे हिलाकर रख दिया। जैसे ही वह पीछे मुड़ा, उसने देखा कि एक लड़की उसकी ओर दौड़ रही है और उसके पीछे पुरुषों का एक समूह दौड़ रहा है। दोनों पार्टियां एक दूसरे पर हमले कर रही हैं। लड़की ने सैम को देखा और चिल्लाई, मदद करना, मदद करना। वह जोर जोर से चिल्लाई। सैम ने कोई भाव नहीं दिखाया और लड़की के पीछे चल रहे युवकों के समूह को देखा। वे शाही राजधानी की पहली टीम हैं, लेकिन केवल निचले पांच ही हैं। प्रिंस नाथन और पैट्रिक समेत बाकी तीन नहीं आए। जब उन्होंने सैम को देखा तो वे वहीं रुक गए और सावधान हो गए। युवा लड़की ने यह देखा और उसे तुरंत ऐसा लगा जैसे उसे आशा की किरण दिख गई हो और वह सैम की ओर दौड़ी और उसके पीछे खड़ी हो गई। सैम ने फिर भी कोई भाव नहीं दिखाया। वह अभी भी बेपरवाह है, जिससे उसके चेहरे पर आंसू अजीब लग रहे थे। उनके सामने खड़े पांचों प्रत्याशी कुछ कानाफूसी करते दिखे। क्या वह वही आदमी नहीं है जिसके बारे में बॉस ने हमें चेतावनी दी थी? हाँ, हमें क्या करना चाहिए? क्या हमें उसे नीचे उतार देना चाहिए? नहीं, मुझे नहीं लगता हमें ऐसा करना चाहिए। बॉस ने कहा कि हमें उससे लड़ना नहीं चाहिए। वह हमारे लिए बहुत मजबूत है। चलो बस चले जाओ। वह कुतिया किसी भी तरह हमसे बच नहीं पाएगी। ऐसा नहीं है कि वह उसके साथ लंबे समय तक रह सकता था। जैसे ही वे चले गए, उन्होंने सैम और लड़की दोनों को घृणास्पद दृष्टि से देखा और वहां से चले गए। लड़की तुरंत जमीन पर घुटनों के बल बैठ गई क्योंकि उसके पैर थकावट के आगे झुक गए। वह ऐसे सिसकने लगी मानो दुनिया का अंत हो गया हो। सैम अभी भी लापरवाह था। वह वास्तव में इस पूरे उपद्रव से अप्रसन्न है और इन सभी लोगों को परेशान करना चाहता है। लेकिन उसने खुद को रोक लिया क्योंकि कम से कम वे लोग उसकी शांति भंग करके उसे भड़का तो नहीं रहे थे। यह सोचकर कि यह जंगल है, उसे उन्हें यहां आने से रोकने का कोई अधिकार नहीं है। तो वह खड़ा हो गया और जाने के लिए मुड़ गया। महोदय, लड़की ने उसे बुलाया। सैम ने रुकने की जहमत नहीं उठाई। सर कृपया, क्या मैं आपसे एक सेकंड के लिए बात कर सकता हूं? सैम रुका और उसकी ओर देखा। मुझे बचाने के लिए धन्यवाद। मेरी बहन भी प्रतियोगिता में है और वह शाही राजधानी की दूसरी टीम की सदस्य है। वह एक मिशन पर गई थी और ये लोग उसके अंक पाने के लिए मुझे बंधक बनाने की कोशिश कर रहे हैं। सैम ने उसकी ओर देखा, इसका मेरे चेहरे से क्या लेना देना है? उसने भाव पहचान लिया और बोली, ऐसा लगता है कि वे आपसे डरते हैं, तो क्या आप कृपया मुझे दो दिनों के लिए बचा सकते हैं? उसने अपना सिर नीचे कर लिया और बेहद दयनीय और असहाय भाव दिखाया। मैं क्यों? एक वाक्य से उसका चेहरा ठिठक गया। वह हैरानी से उसकी ओर देखने लगी। मैं मैं वो हकलाने लगी। मैं यह भी नहीं जानता कि तुम कौन हो, तो मैं तुम्हें बचाकर शहर के सभी बड़े बच्चों को नाराज क्यों करूं? मैं तुम्हें चुका सकता हूं, उसने शर्माते हुए चेहरे से कहा। सैम मुस्कुराया और कुछ नहीं बोला। लड़की अभी एक क्लासिक सफेद कमल है।
मेरे पीछे आओ। जैसे ही उसने यह कहा, वह लड़की के पीछे पीछे चला गया। उन दोनों के जाते ही लड़की का पीछा करने वाले पांचों युवक छिपकर बाहर आ गए। सैम लड़की के पीछे पीछे वापस चला गया। जैसे ही वे घर में दाखिल हुए, सैम ने उन तीनों को देखा जबकि उन तीनों ने लड़की को देखा। उसे कुछ परेशानी है, वह दो दिन यहीं रहेगी, तुम उसका ख्याल रखना। बोलते समय उसने अपने कमरे की ओर चलते हुए वॉट को आने का इशारा किया। आधे घंटे के बाद वॉट बाहर आया और उसने फिलिप और वॉट की ओर देखा और उन्हें आंख का संकेत दिया। दोनों कमरे से बाहर चले गए। वॉट ने एक खाली कमरे की ओर इशारा करते हुए कहा, वह आपका कमरा है, आप जितने दिन चाहें वहां रहिए। जो भी पूछना हो मुझसे पूछ लीजिए। आपको बॉस के कमरे में जाने की इजाजत नहीं है। हर रात हम यहीं खाना खाएंगे। आपको बस इतना ही जानना है। इतना कहकर वॉट चला गया और फिलिप और जैक की ओर चला गया। बॉस ने कहा, हम अपनी योजना में तेजी लाएंगे। कल ताश की तलाश में मत जाओ, बस खेती करो, लेकिन वहां हमें कुछ करना होगा। उन्होंने घर के ब्लूप्रिंट जैसी दिखने वाली एक प्रति निकाली और कुछ समझाया। आधे घंटे की चर्चा के बाद आखिरकार उन्होंने कहा, बॉस ने कहा कि हमें तीन सप्ताह खत्म होने तक इंतजार करने की जरूरत नहीं है और वह प्रतियोगिता को छोटा करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि अब से एक सप्ताह काफी है। उन तीनों ने अभी के लिए अपनी योजना की पुष्टि की और अपना काम करने चले गए।